में प्रभु की महिमा के लिए प्रभु ने कैसे आपसे बात किया और अपने दास का उपयोग किया और अपने आपको इन वरदानों के द्वारा जीवित साबित किया। जल्दी आएं अपने स्थान से और छोटी गवाही यहाँ पर बांटें ताकि प्रभु को महिमा मिले। बाइबल में लिखा है, जो अपना अनाज रख छोड़ता है वो श्रापित होता है, जो उसे बेच देता और बांट देता वो क्या पाता? आशीष पर आशीष पाता। यदि प्रभु ने आपको मन्ना दिया है, आपको आशीष दी है कल की मीटिंग में, मैं जानता हूं एक दो लोगों को ताली बजाएं जैनिस के लिए। पुरानी नहीं, कल कल जो परमेश्वर ने काम किया, नाम लिया, वरदान से कार्य किया, उसकी गवाही देना।
अ, मैं प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद देती हूँ अ, कि इस मंच पे मुझे गवाही देने का मौका मिला। अ, कल पास्टर जी आए थे, Sachin Clive, मैं उनका धन्यवाद देती हूँ तहे दिल से। अ, अ, उन्होंने गवाह, उन्होंने प्रोफेसी करी थी विवाह के विषय में, तो वो मैं हूँ जिनका विवाह होने वाला है। तो मैं प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद देना चाहती हूँ। मेरे मन में ही बहुत सारी बातें चल रही थी कि विवाह कैसा होगा और विवाह में क्या-क्या चीज़ें, मतलब जैसे मेरे मन में उसी व्यक्ति को लेके बहुत ज़्यादा, बहुत ऐसी चीज़ें चल रही थी कि विवाह मैं करूँगी तो नए घर में जाऊँगी तो कैसा होगा, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें चल रही थी कि मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। एंड तक भी यही चल रहा था और कल तक मैं यहाँ बैठी हुई थी तब भी मैं प्रभु से बातें कर रही थी कि मेरे को वो विवाह करना चाहिए भी कि नहीं करना चाहिए। मैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थी, मतलब मैं बहुत सोचती थी इस बारे में। तब मुझे पास्टर Sachin Clive के द्वारा, अ, प्रभु ने बातचीत करी और वैसे ही प्रोफेसी हुई कि विवाह, वो जो विवाह है वो प्रभु की ओर से है, प्रभु ने ही तय करा है मेरे लिए और प्रभु ने ही दिया है। तो मैं प्रभु का धन्यवाद देती हूँ कि पास्टर जी के द्वारा मुझे प्रभु से उत्तर मिला कि जो व्यक्ति प्रभु ने मेरे लिए रखा था वो प्रभु ने दिया है, इसके लिए मैं धन्यवाद देती हूँ।
हालेलुया। प्रभु ने जो दान दिया उसको गंवाना नहीं है, प्रार्थना करना है और उसके लिए युद्ध करना है।
मेरे प्रियो, परमेश्वर के महान और अद्भुत अनुग्रह से परमेश्वर ने एक बार फिर से हमारे जीवनों के अंदर ये समय, ये अवसर प्रदान कर दिया है कि हम परमेश्वर के वचन से सीखने जा रहे हैं, परमेश्वर के वचन के ऊपर मनन करने जा रहे हैं। और आज जिस विषय के ऊपर मैं आप लोगों के बीच में प्रचार करने जा रहा हूं वो एक ऐसा विषय है जिस विषय पर पूरे भारत में, पूरे विश्व में उस विषय के ऊपर प्रचार किया ही नहीं जाता है, क्योंकि किसी भी प्रचारक को उस विषय का पूरा ज्ञान जो है वो प्राप्त ही नहीं है।
और क्योंकि उस विषय पर कलीसियाओं के अंदर प्रचार नहीं किया जाता है, इस कारण कलीसिया जो है उस बात को लेकर के पूरी तरह से भ्रमित है और इसीलिए जो भरमाने वाले हैं उनके भरमाने के अंदर मसीही लोग निरंतर आते चले जाते हैं। कल मैंने आपके सामने एक भविष्यवाणी को रखा था और उसी को आधार बना करके हमने अपने संदेश को सीखा था, जहां पर मत्ती के सुसमाचार में यीशु मसीह ने इस बात को कहा था कि अंत के दिनों का जो मेजर साइन होगा, अंतिम चिन्ह जो होगा, बहुत बड़ा चिन्ह जो होगा, वो ये होगा कि चुने हुए लोग भी भरमा दिए जाएंगे। और आज हमारे समय में वो हो रहा है। और क्यों हो रहा है? क्योंकि परमेश्वर के वचन का जो ज्ञान हमारे पास होना चाहिए वो आज हमारे पास मौजूद नहीं है और इसी वजह से हम भरमाने वालों के शिकंजे के अंदर फंसते चले जा रहे हैं। आज मैं पवित्र आत्मा के जो नौ वरदान पौलुस के द्वारा बताए गए हैं उसके ऊपर प्रचार करूंगा और मैं एक एक वरदान के बारे में आपको बताऊंगा। हो सकता है कि उन नौ वरदानों में से कई सारे वरदान आपके पास भी हों, लेकिन आपको पता ही नहीं हो कि पवित्र आत्मा के वरदान आपके जीवन के अंदर काम कर रहे हैं। आज जो बात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि पवित्र आत्मा के वो नौ वरदान आखिर काम कैसे करते हैं, क्या होता है जब पवित्र आत्मा के वरदान एक व्यक्ति के जीवन में काम करते हैं, क्या दिखाई देने लगता है आंखों के सामने, कैसे परमेश्वर की आवाज कानों के अंदर सुनाई देने लगती है, कैसे आपका विश्वास बढ़ जाता है, कैसे अन्य भाषा बोलने के लिए जुबान अपने आप काम करने लग जाती है, वो सारी बातें मैं आपके सामने रखूंगा, छोटे रूप में रखूंगा। लेकिन आप यदि बीच में सो गए तो फिर आपको आगे की कोई भी बात समझ में नहीं आ पाएगी। आज शाम को मैं पवित्र आत्मा के जो नौ वरदानों के बारे में बाइबल के अंदर पौलुस के द्वारा बताया गया था उसके ऊपर प्रचार करूंगा, जैसा कि मैंने आपको बताया। और कुछ वचनों को हम पढ़ लेते हैं जहां से हम अपने अध्ययन की शुरुआत को करेंगे। और मैं जल्दी जल्दी आगे बढ़ूंगा, आप लोग जागे रहें क्योंकि मुझको जल्दी जल्दी आगे बढ़ना पड़ेगा, वरना नौ वरदानों में से कई सारे वरदान जो हैं वो पीछे छूट जाएंगे। पहला कुरिन्थियों उसका बारह अध्याय सात से लेकर ग्यारह वचन मैं इस समय आपके सामने पढ़ रहा हूं। पहला कुरिन्थियों बारह अध्याय सात से लेकर ग्यारह पद, यहां पर क्या लिखा हुआ है?
वरदान तो कई प्रकार के हैं, परंतु आत्मा एक ही है, और सेवा भी कई प्रकार की है, परंतु प्रभु एक ही है। और प्रभावशाली कार्य कई प्रकार के हैं, परंतु परमेश्वर एक ही है जो सब में हर प्रकार का प्रभाव उत्पन्न करता है। परंतु सबके लाभ पहुँचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है, क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धि की बातें दी जाती हैं, पहला वरदान, और दूसरे को उसी आत्मा के द्वारा ज्ञान की बातें दी जाती हैं, दूसरा वरदान, और किसी को उसी आत्मा के आत्मा से विश्वास और किसी को उसी एक आत्मा से चंगा करने का वरदान दिया जाता है। फिर किसी को सामर्थ के काम करने की शक्ति और किसी को भविष्यवाणी की और किसी को आत्माओं की परख और किसी को अनेक प्रकार की भाषा और किसी को भाषाओं का अर्थ बताना। परंतु ये सब प्रभावशाली कार्य वही एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वह बांट देता है। तो आज परमेश्वर के वचन से इन वचनों के अंदर जो रहस्य छिपा हुआ है, हम उसको जानने जा रहे हैं, उसको समझने जा रहे हैं कि आखिर पौलुस यहाँ पर किस बात का परिचय कलीसिया से करा रहा था। ये नौ वरदान आखिर एक विश्वासी के जीवन में काम कैसे करते हैं। आज पवित्र आत्मा को लेकर के इतना भ्रम फैला हुआ है, इतना भ्रम फैला हुआ है कि जिन लोगों ने कभी पवित्र आत्मा को पाया ही नहीं, जिन लोगों ने कभी पवित्र आत्मा को चखा ही नहीं, वो आपको पवित्र आत्मा के बारे में सिखाने का प्रयास कर रहे हैं। और मैं अक्सर इस बात को कहता हूँ कि किसी व्यक्ति ने जब किसी चीज को चखा ही नहीं तो वो कैसे आपको उस वस्तु का टेस्ट जो है, स्वाद जो है, वो बता सकता है। मैं एक कोल्ड ड्रिंक अमेरिका से खरीद करके लाऊं और उस कोल्ड ड्रिंक को एक गिलास के अंदर मैं खाली कर दूँ और उसके बाद मैं आपसे कहूँ कि इस कोल्ड ड्रिंक को बिना चखे आप बताओ कि इस कोल्ड ड्रिंक का स्वाद कैसा है, क्या आप स्वाद बता पाएँगे? यदि वो कोला की तरह दिखेगा तो आप कहेंगे ये कोका कोला के टेस्ट का होगा। यदि वो लिमका की तरह दिखेगा तो आप कहेंगे ये लिमका की तरह होगा। यदि वो मिरिंडा की तरह दिखेगा तो आप कहेंगे ये मिरिंडा की तरह होगा। लेकिन आप सिर्फ अंदाज लगा पाएँगे, आप कभी भी उसका टेस्ट जो है वो नहीं बता पाएँगे जब तक कि आप उसको चख करके नहीं देख लेंगे। और वही आज कलीसियाओं के अंदर हो रहा है कि जिन लोगों ने पवित्र आत्मा को कभी पाया ही नहीं, जिन लोगों ने पवित्र आत्मा को कभी चखा ही नहीं, वो आपको पवित्र आत्मा के बारे में ज्ञान देने में लगे हुए हैं कि पवित्र आत्मा वास्तव में क्या है।
जितनी भी बातें आज पवित्र आत्मा के बारे में भारत के अंदर सिखाई जा रही हैं, और ये कोरोना वायरस जो आया वो दुनिया के लिए अभिशाप बन के आया ही आया, लेकिन कलीसियाओं के लिए भी ये कोरोना वायरस अभिशाप बन के आया था, क्योंकि इस कोरोना वायरस के अंदर एक श्राप कलीसिया को मिल गया। क्या, क्या श्राप है वो? ये जूम मीटिंग का, ये ऑनलाइन मीटिंग का श्राप जो है वो कलीसिया को मिल गया कोरोना वायरस में। और सारी गलत शिक्षाएँ ऑनलाइन मीटिंग्स के माध्यम से, ये जूम मीटिंग के माध्यम से सारी गलत शिक्षाएँ आज कलीसियाओं के अंदर प्रचार की जा रही है, लोगों में प्रचार की जा रही है। किसी को नहीं पता है कि पवित्र आत्मा क्या है, लेकिन जिसके मन में जो आ रहा है वो पवित्र आत्मा के बारे में सिखाने में लगा हुआ है। कितने सारे ऐसे लोग जो आज अपने आप को पास्टर कहते हैं, वो यहां तक के लंबे लंबे बाल रखे हुए हैं, अपने आप को पास्टर कहते हैं। कितने सारे ऐसे लोग जो इतना मोटा मोटा, इतने मोटा तो लड़कियों का भी जूड़ा नहीं होता है, इतने मोटे मोटे जूड़े बना करके पवित्र आत्मा के बारे में सिखा रहे हैं, जबकि वचन में लिखा हुआ है कि पुरुष जो है वो लंबे बाल ना रखे, लेकिन पवित्र आत्मा के बारे में सिखा रहे हैं। कई सारी जो जवान लड़कियां हैं वो पवित्र आत्मा के बारे में ऑनलाइन मीटिंग्स में सिखा रही हैं, हीरोइन बन के आती हैं, बालों को संवारती रहती हैं, पवित्र आत्मा के बारे में सिखा रही हैं। मजाक समझ के रखा हुआ है। ये जिंदगी और मौत का सवाल है। यहां पर शैतान के साथ युद्ध चल रहा है परमेश्वर के राज्य का। आपको हीरो और आपको हीरोइन बनने से फुर्सत ही नहीं है, मजाक समझ के रखा हुआ है। जिन लोगों के पास पवित्र आत्मा नहीं है वो कभी भी पवित्र आत्मा को समझ नहीं सकते हैं, और जो लोग पवित्र आत्मा को नहीं समझ सकते हैं वो पवित्र आत्मा के वरदानों को तो कभी भी नहीं समझ सकते। यहां पर पौलुस ने पवित्र आत्मा के जिन नौ वरदानों के बारे में बताया, बाइबल के जो स्कॉलर्स हैं वो उन वरदानों को तीन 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 के सेट के अंदर विभाजित करते हैं, डिवाइड करते हैं। और बाइबल के स्कॉलर्स इस बात को मानते हैं, प्रभु के सेवक इस बात को मानते हैं कि उन तीन तीन के जो तीन सेट बनते हैं वरदानों के, यदि उस सेट का एक वरदान आपके पास है तो उसी सेट के अन्य दो वरदान भी आपके पास होंगे, क्योंकि जब तक वो तीनों वरदान आपके पास नहीं होंगे पवित्र आत्मा का वरदान सही तरीके से काम नहीं कर पाएगा।
और इसीलिए बाइबल के स्कॉलर्स इन नौ वरदानों को जो तीन सेट्स के अंदर डिवाइड करते हैं। पहला सेट जो है उसको रेविलेशन गिफ्ट्स कहा जाता है, यानी प्रकाशन के वरदान उसको कहा जाता है। और इन प्रकाशन के वरदानों, ये प्रकाशन के वरदान जो है वो पवित्र आत्मा के सबसे हाई क्वालिटी के वरदान हैं जो बाइबल में भविष्यवक्ताओं के पास हुआ करते थे। और इन प्रकाशनों के वरदानों के अंदर यहां पे लिखा है बुद्धि की बातें, लेकिन ओरिजिनल ग्रीक बाइबल में लिखा है बुद्धि का वचन दिया जाता है। और दूसरा लिखा है ज्ञान का वचन दिया जाता है, वर्ड ऑफ नॉलेज दी जाती है। और तीसरे के लिए बाइबल स्कॉलर्स कहते हैं आत्माओं की परख का वरदान भी रेविलेशन गिफ्ट्स के अंदर ही आता है। और दूसरा सेट जो है उसको पावर गिफ्ट कहा जाता है, जिनको हम सबसे ज्यादा महत्व देते हैं, लेकिन पौलुस ने उनको दूसरे नंबर के ऊपर रखा है। और पावर गिफ्ट्स के अंदर पहला वरदान जो है वो विश्वास का वरदान पौलुस ने बताया, दूसरा वरदान चंगाइयों का वरदान पौलुस ने बताया, और तीसरा वरदान आश्चर्य कर्म करने का या सामर्थ के काम करने का वरदान पौलुस ने बताया। और जो तीसरा सेट है उसके, उसको इंस्पिरेशन गिफ्ट्स कहा जाता है, यानी प्रेरणा के वरदान उसको कहा जाता है। और उसके अंदर भविष्यवाणी करने का वरदान पौलुस ने बताया, नाना प्रकार की भाषाएं, अन्य अन्य भाषाएं बोलने का वरदान पौलुस ने बताया, और भाषाओं की व्याख्या करना, अनुवाद करना, वो वरदान पौलुस ने बताया। और ये सारे के सारे वरदान जो हैं वो आज की तारीख में भी विश्वासियों को दिए जाते हैं। यहां तक कि अन्य अन्य भाषाओं का वरदान भी, भविष्यवाणी करने का वरदान भी विश्वासियों को दिया जाता है। और आज हम इसी के ऊपर ध्यान केंद्रित करने जा रहे हैं। तो हम प्रकाशन के वरदानों से अब आरंभ करेंगे, जहां पर रेविलेशन गिफ्ट्स के बारे में पौलुस ने बताया। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि ये सबसे उच्च कोटि के वरदान पौलुस के द्वारा बताए गए थे। बाइबल में जो भविष्यवक्ता हुआ करते थे पुराने नियम में, उनके पास ये वरदान हुआ करते थे। और रेविलेशन गिफ्ट जो है, प्रकाशन के ये वरदान जो हैं, ये गिफ्ट जो है, इसमें परमेश्वर सुपरनैचुरली अपने सेवक के ऊपर, अपनी सेविका के ऊपर कुछ एक ऐसी बात को प्रकट करता है जो किसी भी माध्यम से जानी ही नहीं जा सकती है। परमेश्वर कुछ ऐसी सूचना देता है, ऐसी इंफॉर्मेशन देता है जिसको इंसान जान ही नहीं सकता है। परमेश्वर वर्ड ऑफ विजडम देता है, पहला वरदान। ये वर्ड ऑफ विजडम है।
और वर्ड ऑफ विजडम जो है, ये बुद्धि का वचन जो है, ये बुद्धि का वरदान नहीं है कि आप बहुत इंटेलिजेंट हो गए, लेकिन ये बुद्धि का वचन है, वर्ड ऑफ विजडम है। और इसके तहत परमेश्वर अपने सेवक या अपनी सेविका को, अपने विश्वासी ज-, जो, जो बहन होती है सेविका, उसको परमेश्वर एक शब्द देता है। वो शब्द जो है वो या तो आपको अपने कानों से सुनाई देगा या अलग किसी माध्यम से भी आपको परमेश्वर वो वचन प्रदान कर सकता है, लेकिन अधिकतर परमेश्वर अपने दास अपनी दासी के कान में आकर के उस बात को बोलता है। वो वर्ड ऑफ विजडम होता है। और ये वर्ड ऑफ विजडम, बुद्धि का वचन जो होता है, वो हमेशा फ्यूचर से रिलेटेड होता है। जिस बात को, भविष्य की जिस बात को आप किसी भी माध्यम से जान ही नहीं सकते हैं, परमेश्वर उस बात को आपके कान में आकर के बोल देगा। सिर्फ एक, एक शब्द देगा या परमेश्वर एक वाक्य देगा, लेकिन अपने मन की बात को प्रकट कर देगा। यशायाह उसका 22 अध्याय उसके 14वें वचन में यशायाह इस बात को कहता है कि सेनाओं के यहोवा ने पास आकर मेरे कान में कहा और अपने मन की बात प्रकट की। परमेश्वर ने यशायाह के कान में आकर के अपने मन की बात प्रकट की थी। भजन संहिता 32 उसके 8 में भी इसी बात को वहाँ पर बताया गया है कि परमेश्वर अपना वचन बता करके एक शब्द के द्वारा, एक वाक्य के द्वारा अपने लोगों की अगुवाई करता है। और इसका उदाहरण जो है वो हम बाइबल में देखते हैं कि परमेश्वर ने नूह को बुद्धि का वचन दिया था। और परमेश्वर ने नूह से जब बात करी थी तो परमेश्वर ने कहा जहाज बना क्योंकि जल प्रलय आने वाला है। एक वाक्य के द्वारा परमेश्वर ने फ्यूचर में जो होने जा रहा था उसको नूह के ऊपर प्रकट कर दिया था। जल प्रलय कब आएगी, जल प्रलय कैसे आएगी, जल प्रलय में क्या होगा, जल प्रलय के बाद क्या होगा, परमेश्वर ने कुछ नहीं बताया था। परमेश्वर कुछ नहीं बताता है। परमेश्वर या तो एक शब्द के द्वारा या एक वाक्य के द्वारा बस अपनी मनसा को अपने लोगों के ऊपर प्रकट कर देता है और उसको बुद्धि का वचन जो है वो कहा जाता है, सिर्फ एक शब्द के द्वारा। जब यीशु मसीह कैसरिया फिलिप्पी में थे और वहाँ पर यीशु ने अपने शिष्यों से पूछा कि लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं, मुझे बताओ। तो किसी ने कहा कि लोग कहते हैं यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला वापस जिंदा हो गया है। किसी ने कहा गुरुजी आपको लोग यिर्मयाह भविष्यवक्ता कहते हैं कि यिर्मयाह भविष्यवक्ता जिंदा होकर के आ गया है।
कोई कहता है गुरुजी कि आप कोई पुराने भविष्यवक्ता हो जो वापस आ गए हो, लेकिन यीशु ने कहा तुम बताओ कि तुम मेरे बारे में क्या कहते हो। तो पतरस बीच में से निकल करके सामने आया और पतरस ने आकर के कहा कि तू जीवते परमेश्वर का पुत्र मसीह है। और यीशु मसीह ने पतरस से कहा कि मांस और लहू ने नहीं, लेकिन मेरे पिता ने जो स्वर्ग में है तुझ पर यह बात प्रकट की है। जो बात फ्यूचर में रिवील होने जा रही थी, फ्यूचर में लोगों को पता होने जा रहा था कि यीशु मसीह ही प्रभु है, मसीह है, वो बात पतरस को परमेश्वर ने बुद्धि का वचन दे करके, वर्ड ऑफ विजडम दे करके वो ये पतरस के ऊपर परमेश्वर ने प्रकट कर दी थी। देखिए, कई बार मैं किसी किसी के घर के अंदर जाता हूं, प्रार्थना करने के लिए जाता हूं, और जैसे ही मैं जा करके बैठता हूं या मैं प्रार्थना कर रहा होता हूं तो परमेश्वर की आवाज सुनाई देती है। मैं किसी के घर में गया, मैं प्रार्थना कर रहा था, परमेश्वर ने कहा, एक आवाज सुनाई दी, बिटरनेस, कड़वाहट, यानी इन लोगों के लिए तेरी प्रार्थना को मैं सुनूँगा ही नहीं, क्योंकि इनके मन, इनके जीवन जो है वो कड़वाहट से, बिटरनेस से भरे हुए हैं। कितने बीमारों के लिए मैं प्रार्थना करता हूं, परमेश्वर की आवाज आती है, बुद्धि का वचन आता है, व्यभिचार, यानी कि जीवन में इतना घोर घोर व्यभिचार किया है, तू कितनी ही प्रार्थना इनके लिए कर ले, मैं सुनूँगा ही नहीं, क्योंकि ये दंड भुगत रहे हैं। 2017 में, 2017 के सितंबर के महीने के अंदर मैं नागपुर के पास एक जगह है गढ़चिरौली, वहाँ पे प्रचार करने गया हुआ था। और जब मैं होटल के कमरे में, मैं अकेला था, मैं होटल के कमरे में सुबह के समय घूम रहा था, वचन के ऊपर मेडिटेट कर रहा था कि आज क्या प्रचार करना है। और जब मैं घूम रहा था, प्रार्थना कर रहा था, वचन पे मेडिटेट कर रहा था, तो एकदम से परमेश्वर की आवाज, बुद्धि का वचन जो है एकदम से आया और एक आवाज, एक सेंटेंस सुनाई दिया कि तू पैसे जमा करना शुरू कर दे। क्यों कर दे, किस लिए कर दे, क्या होने जा रहा है, कुछ नहीं बताया, लेकिन बस एक आवाज आई कि तू पैसे जमा करना शुरू कर दे। मैंने मेरी पत्नी को फोन किया, और मैंने उसको कहा कि परमेश्वर ने मुझको ये बात बोली है, शायद हमने सोचा कि शायद कलीसिया पे सताव बढ़ने जा रहा है, शायद बहुत ज्यादा सताव का समय आने वाला है, क्योंकि उस समय तक हम पैसे बिल्कुल भी जमा नहीं करते थे, सेविंग्स बिल्कुल भी नहीं करते थे। जितना भी लोग हमको दान दिया करते थे, हम वो दान लेकर के वापस से प्रभु की सेवा में लगा दिया करते थे। तो हमने थोड़ा पैसा जमा किया, लेकिन उस बात को मैं भूल गया और सेवकाई में व्यस्त हो गया। एक साल बाद 2018 में सितंबर के महीने में मैं नागपुर में जीसस कॉल्स की एक कॉन्फ्रेंस के अंदर प्रचार करने गया हुआ था। सही एक साल बाद जब मैं वापस से होटल के कमरे के अंदर घूम रहा था, वचन के ऊपर मेडिटेट कर रहा था, सितंबर का ही महीना था, वापस से बुद्धि का वचन आया और परमेश्वर ने इस बात को कहा कि मैंने तुझे कहा था कि तू पैसे जमा करना शुरू कर दे, तूने मेरी बात नहीं मानी। और परमेश्वर की आवाज के अंदर इतनी गंभीरता थी कि मैं उस बात को हल्के में ले ही नहीं सकता था। और उसके बाद से गंभीरता के साथ हमने कुछ पैसे जमा करने शुरू करे। और जैसे ही 2018 खत्म हुआ, 2019 जैसे ही खत्म हुआ, 2019 के खत्म होते के साथ ही दुनिया जो थी वो कोरोना वायरस के खूनी शिकंजे के अंदर फंस गई। पूरी दुनिया जो है वो बंद हो गई, लॉकडाउन लग गया, लोगों की नौकरियाँ चली गई। परमेश्वर को पता था कि हमारा जीवन पूरी तरह से परमेश्वर के ऊपर निर्भर है। यदि ऐसा लॉकडाउन लग जाएगा तो हमारा जीवन संकट में पड़ जाएगा। परमेश्वर ने फ्यूचर में जो होने जा रहा था वो बुद्धि का वचन भेज करके पहले से ही बता दिया था कि तू पैसे जमा करना शुरू कर दे। परमेश्वर बुद्धि का वचन देता है और इस बुद्धि के वचन के द्वारा परमेश्वर फ्यूचर से रिलेटेड कोई बात जो है वो अपने सेवक पर, अपनी सेविका के ऊपर प्रकट कर देता है। हो सकता है आपको भी परमेश्वर आपके कान के अंदर ऐसा ही कुछ बोल रहा हो। जब मेरी मम्मी जो है उनको कैंसर डॉक्टर ने बता दिया था और मैं इस प्रार्थना के अंदर लगा हुआ था, उस समय तक मैं कॉलेज के अंदर पढ़ा करता था। मेरे पास उस समय भी ये वरदान थे, लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि मेरे पास कौन सा वरदान है।
और जब मैं ये प्रार्थना कर रहा था कि ऑपरेशन ना हो, ऑपरेशन ना हो, ऑपरेशन ना हो, और जब मैं ऐसी ही प्रार्थना करते हुए घर की छत पर घूम रहा था, तो अचानक से ही एक बुद्धि का वचन मुझे सुनाई दिया, कानों से सुनाई दिया। परमेश्वर ने कहा ऑपरेशन तो होगा। परमेश्वर ने अपने मन की बात प्रकट कर दी थी और ऑपरेशन हुआ। और ऑपरेशन होने के बाद जो डॉक्टर था, जो कि सुपर सर्जन था, उसने इस बात को कहा, इतने सालों की मेरे अनुभव के अंदर मैंने ऐसा कभी नहीं देखा कि किसी का ऑपरेशन होने के बाद कैंसर पूरी तरह से, पूरी ही तरह से रिमूव हो जाए। फ्यूचर में जो होने जा रहा था वो परमेश्वर ने बुद्धि का वचन भेज करके उस बात को प्रकट कर दिया था। मैं जमशेदपुर के अंदर 2018 में प्रचार करने गया हुआ था। मैं उदाहरण इसलिए दे रहा हूं ताकि आप उस वरदान को पकड़ सकें। हो सकता है ये वरदान आपके पास हो, लेकिन आपको समझ में ही नहीं आ रहा हो कि आपके पास कौन सा वरदान है। और 2018 में जब मैं जमशेदपुर में था, मैं लोगों के लिए प्रार्थना कर रहा था अंतिम दिन, तो बुद्धि का वचन परमेश्वर ने प्रदान किया। परमेश्वर ने कहा, जॉन शराबी को मैं बुला रहा हूं। और मैंने खड़े होकर के हजारों लोगों की भीड़ में बोल दिया कि जॉन नाम का जो व्यक्ति जो है, जो कि शराबी है, उसको परमेश्वर नाम लेकर के बुला रहा है। और पूरा जमशेदपुर जो है उसके सारे मसीही जानते थे उसको कि जॉन नाम का एक भयानक शराबी उनके शहर में रहता है, सभी उसको जानते थे। और वो मेरे पास आया रोता हुआ, मैंने उसके लिए प्रार्थना करी और उसका जीवन पूरी तरह से बदल गया। आज वो प्रभु की सेवा कर रहा है। परमेश्वर बुद्धि का वचन देता है और बुद्धि के वचन के द्वारा परमेश्वर अपने मन की बात को प्रकट कर देता है। यह भविष्यवाणी नहीं थी कि मैं जॉन को नाम लेकर के बुला रहा हूं, यह भविष्यवाणी नहीं थी, यह बुद्धि का वचन था। आज कितने लोगों को बुद्धि का वचन मिलता है, वो अपने नाम के आगे प्रॉफिट फलाना ढीमकाना लगा लेते हैं। उनके पास बुद्धि के वचन का वरदान है, लेकिन वो अपने आप को भविष्यवक्ता समझने लग जाते हैं। भविष्यवाणी का वरदान बहुत निचले तबके का वरदान है, पौलुस ने बताया। लेकिन बुद्धि के वचन का वरदान, टॉप का वरदान पौलुस ने अपनी लिस्ट के अंदर बताया था। उसके बाद इन्हीं रेविलेशन गिफ्ट्स के अंदर जो दूसरा गिफ्ट, दूसरा वरदान पौलुस ने बताया, वो ज्ञान का वचन, यहाँ पे लिखा है ज्ञान की बातें, लेकिन ओरिजिनल ग्रीक में लिखा है ज्ञान का वचन परमेश्वर देता है। वर्ड ऑफ नॉलेज। आप गूगल के ऊपर पढ़ पढ़ के जो नॉलेज हासिल करते हैं, फर्जी नॉलेज, ये उस नॉलेज की बात नहीं की जा रही है। लेकिन परमेश्वर एक ऐसा ज्ञान अपने दास को, अपनी दासी को, अपने विश्वासी को देता है जो या तो प्रेजेंट वर्तमान से संबंधित होता है या भूतकाल से, पास्ट से संबंधित होता है। आप जिस बात को किसी भी अन्य माध्यम से नहीं जान सकते हैं, परमेश्वर वो अपने दास के ऊपर, दासी पे प्रकट कर देता है। परमेश्वर एक शॉट दिखाता है, कुछ फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड्स के लिए वो शॉट आपके दिमाग के अंदर उत्पन्न होगा, वो दृश्य आपके आँखों के सामने आएगा, फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड्स में वो गायब हो जाएगा और उसके बाद पवित्र आत्मा आपको समझाएगा कि आपको क्या दिखाया गया था। और इसको ज्ञान का वचन या वर्ड ऑफ नॉलेज इसको कहा जाता है। मैं जमशेदपुर के अंदर 2016 में, 2017 <clears throat> में प्रचार करने गया हुआ था और वहाँ पर जो बैप्टिस्ट चर्च है उसका जब संडे आया तो बैप्टिस्ट चर्च के पास्टर साहब जो थे उन्होंने मुझसे निवेदन किया कि संडे की आराधना में मैं उनकी कलीसिया के अंदर प्रचार करूँ। और जब मैंने संडे की आराधना में उनके कलीसिया में प्रचार किया और उसके बाद जब मैं पादरी साहब के साथ गेट पर खड़ा हुआ था, सबसे हाथ मिला रहा था, तो एक बहन मेरे पास आई जो रांची से मुझसे मिलने के लिए आई थी और उसने आकर के कहा कि मुझे 15 या 16 साल हो गए हैं शादी हुए, लेकिन हमारे संतान नहीं हुई। और मैं जब उसके लिए प्रार्थना कर रहा था तो वो ज्ञान जो मैं किसी भी तरह से प्राप्त नहीं कर सकता था वो परमेश्वर ने मेरे ऊपर जाहिर किया। परमेश्वर ने एक शॉट दिखाया, कुछ फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड्स के लिए वो दृश्य दिमाग के अंदर आया और चला गया और पवित्र आत्मा ने बताया कि परमेश्वर ने क्या दिखाया है। मुझको परमेश्वर ने मोर ही मोर के पंख उनके घर में सजे हुए दिखाए। और उसके बाद पवित्र आत्मा ने कहा कि क्योंकि मोर के पंख इनके घर में सजे हुए हैं इसलिए इसको संतान उत्पन्न नहीं हो रही है। और मैंने मेरी प्रार्थना बीच में रोक दी। मैंने उससे कहा, बहन क्या आपने अपने घर में ड्राइंग रूम के अंदर आपने मोर के पंख सजाए हुए हैं? तो उसने कहा नहीं पास्टर साहब। मैंने कहा ऐसा नहीं हो सकता है, आपने मोर के पंख ड्राइंग रूम में सजाए हुए हैं। उसने कहा मैंने तो नहीं, लेकिन मेरी मम्मी के घर पर उन्होंने मोर के पंख ड्राइंग रूम में सजाए हुए हैं। मैंने कहा क्यों? तो उसने बताया कि मेरी मम्मी को किसी ने जादू करके वो मोर के पंख दिए थे कि आपके घर के अंदर शांति आएगी, खुशहाली आएगी, पैसा आएगा यदि इन मोर के पंखों को आप सजा करके रखोगे। मैंने उसको कहा जा करके उन मोर के पंखों को जला देना बहन, तुझको संतान उत्पन्न हो जाएगी। और उसके एक साल के बाद जब मैं वापस से जमशेदपुर के अंदर प्रचार करने के लिए गया और बैप्टिस्ट चर्च की ही वो सभा थी, उस सभा में जब मैं प्रचार करके नीचे उतरा पहले दिन, तो वही बहन जो थी वो आई, उसके हाथ में एक बच्चा था, एक बेटी थी छोटी सी मासूम सी, और वो आई और उसने आकर के वो बच्ची जो थी वो मेरे हाथों के अंदर पकड़ा दी कि पास्टर साहब जैसा आपने कहा था मैंने बिल्कुल वैसा किया और प्रभु ने मुझको संतान की आशीष दे दी है। ये, ये ज्ञान का वचन, ये जो गिफ्ट है, पावरफुल गिफ्ट है, ये ज्ञान का वचन, वो ज्ञान जो हम किसी भी माध्यम से प्राप्त नहीं कर सकते हैं। मैं उड़ीसा में सीएनआई चर्च की यूथ कन्वेंशन लेने के लिए गया हुआ था और पहले दिन की सभा के बाद, शाम की सभा के बाद जो यूथ, जो सीएनआई का यूथ था, उसकी जो प्रेसिडेंट थी वो अपने घर पर मुझको खाने के लिए लेकर के गई। और जब मैं उनके घर में खाना खाने के लिए बैठा, मैंने खाना खा लिया। खाना खाने के बाद जब मैंने प्रार्थना करनी शुरू करी, जैसे ही मैंने प्रार्थना करनी शुरू करी तो परमेश्वर ने ज्ञान का वचन भेजा और परमेश्वर ने दिखाया, एक शॉट दिखाया, एक दृश्य दिखाया कि पूरे घर के अंदर काला साया जो है वो मंडरा रहा है। और उसके बाद मैंने अपनी प्रार्थना रोक करके उनसे पूछा, मैंने कहा आपने शायद मुझको कोई बात नहीं बताई है, मुझसे कुछ छुपाया है। मैंने कहा मैंने आपके घर के अंदर मौत को घूमते हुए देखा है, मुझे बताओ आपने क्या किया है? क्योंकि दुष्ट आत्मा का घर में आना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हेलो, किसी के घर में दुष्ट आत्मा आ जाए ये बात इतनी इंपॉर्टेंट, इतनी महत्वपूर्ण नहीं है। वो दुष्ट आत्मा अंदर आई कैसे, ये रीजन जानना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। आपने ऐसा क्या किया कि वो अंदर आ गई? और उसके बाद उन्होंने बताया कि पता नहीं पास्टर साहब, लेकिन रोज रात को हमारे घर के ड्राइंग रूम की छत से खून टपकता है। और उसके बाद मैंने प्रार्थना करी तो परमेश्वर ने फिर ज्ञान का वचन दिया और परमेश्वर ने कहा कि इनका एक रिश्तेदार है, ये फलाना उसका नाम है, और उसने ये जो यूथ की प्रेसिडेंट थी उसकी शादी होने वाली थी, उसके ऊपर जादू टोना करवाया है। और पवित्र आत्मा ने जब वो सारी बातें बताई, मैंने उस, उस अंधकार की सामर्थ को तोड़ा प्रार्थना करके। और जब मैं जा रहा था तो मैंने उस परिवार से कहा कि आज रात को आपके घर की छत से खून नहीं टपकेगा। और उसके बाद मैं जहाँ पर ठहरा हुआ था, सुबह छह बजे जहाँ पर मैं रुका हुआ था उसका दरवाजा कोई ठोक रहा था। और जैसे ही मैंने दरवाजा खोला तो पूरा परिवार जो था वो दरवाजे पर खड़ा हुआ था और वो मुझसे बोल रहे थे, पास्टर साहब हमारे घर की छत से कल रात को खून नहीं टपका। जो बात किसी भी माध्यम से नहीं जानी जा सकती है उसको परमेश्वर ज्ञान का वचन भेज करके, वर्ड ऑफ नॉलेज भेज करके परमेश्वर अपने दास या अपनी दासी पर वो बात को प्रकट कर देता है। सुपरनैचुरली एक शॉट दिखाता है। एक बहन थी, उसका पति एक कार एक्सीडेंट के अंदर मर गया। वो दोनों ने सरकारी नौकरी छोड़ करके वो प्रभु की सेवा करने के लिए जा रहे थे। सरकारी नौकरी दोनों ने छोड़ दी थी, प्रभु की सेवा के लिए जा रहे थे। कार एक्सीडेंट हुआ और उसके पति की मृत्यु हो गई। और क्यों हुई, क्या कारण था, प्रभु ने क्यों नहीं बचाया, बहुत सारे सवाल उसके मन के अंदर थे। और जब मैं वहाँ पे प्रचार करने गया और ये सारी बातें उन्होंने मुझको बताई, मैंने उस बहन के लिए प्रार्थना करी, परमेश्वर ने ज्ञान का वचन भेजा, एक शॉट दिखाया और उसके बाद पवित्र आत्मा ने बताया कि जिस घर के अंदर ये किराएदार थे, वो जो मकान मालकिन थी, जब ये घर से निकल रहे थे सेवकाई करने के लिए, उस समय उस मकान मालकिन ने इनको सफेद रंग की मिठाई खिलाई थी और इसीलिए इनके साथ ऐसा हुआ है। मैंने उस बहन से पूछा, मैंने कहा जब आप दोनों निकल रहे थे कार में बैठ करके, आपकी मकान मालकिन ने आपको सफेद रंग की मिठाई खिलाई थी? उसने कहा हाँ खिलाई थी। और मैंने कहा इसी वजह से आप लोगों के साथ ऐसा हुआ।
और उसके बाद मैंने जब उसके लिए प्रार्थना करी, आपको जान करके हैरानी होगी, सुलेमान ने नीति वचन में लिखा है, जो ढा से देखता है उसकी रोटी मत खाना, क्योंकि जो कौर, जो निवाला तूने खाया है वो तुझे उगलना पड़ेगा। सुलेमान ने लिखा है। जब मैंने उसके लिए प्रार्थना करी तो उसको जोरदार उल्टी हुई, और जोरदार उल्टी होकर के दो साल के बाद वो मिठाई जो थी, बंगाली मिठाई जो थी, उसके पेट में से बाहर निकली। ये ज्ञान का वचन है, ये ज्ञान का वचन है जो परमेश्वर अपने लोगों के ऊपर प्रकट करता है। ये गिफ्ट है जो बाइबल के भविष्यवक्ताओं के पास हुआ करता था, और परमेश्वर कलीसिया को भी ये वरदान आज की तारीख में भी प्रदान करता है। एलीशा जो था उसका सेवक था गेहजी, और गेहजी जो था वो लालची था, वो नमान कोड़ी से रिश्वत खाता है। और जब गेहजी वापस एलीशा के पास आता है तो परमेश्वर ने ज्ञान का वचन दे करके पहले से ही एलीशा को बता दिया होता है कि गेहजी रिश्वत खा रहा है। जब शाऊल को राजा बनाना था तो शाऊल जो था वो राजा नहीं बनना मांग रहा था इज़राइल का। और जिस दिन शाऊल का राज्य अभिषेक करना था तो शाऊल जाकर के छिप जाता है, मिलता ही नहीं है। और शमूएल परमेश्वर से जब प्रार्थना करता है तो परमेश्वर शमूएल को ज्ञान का वचन देता है। और उसके बाद पहला शमूएल उसका दस अध्याय बाईसवें वचन में परमेश्वर शमूएल को बताता है कि शाऊल कहां पर छिपा हुआ है। और शमूएल जाकर के शाऊल को पकड़ करके फिर लेकर के आता है। ये ज्ञान का वचन होता है, एक वरदान होता है, एक गिफ्ट होता है जो पवित्र आत्मा के द्वारा प्रदान किया जाता है। उसके बाद इन्हीं रेविलेशन गिफ्ट में जो तीसरा वरदान पौलुस ने बताया है वो आत्माओं की परख या डिसर्नमेंट ऑफ स्पिरिट्स का वरदान पौलुस के द्वारा बताया गया है। और ये आत्माओं की परख का वरदान जो है वो तीन क्षेत्रों में काम करता है। परमेश्वर के आत्मा को पहचानने में, दुष्ट आत्माओं को पहचानने में, और इंसानी आत्मा जो है, ह्यूमन स्पिरिट जो है, उसको पहचानने में ये काम आता है। इसीलिए इसको रेविलेशन गिफ्ट्स के अंदर सम्मिलित किया जाता है।
एक व्यक्ति जो पवित्र आत्मा में होकर के काम कर रहा है, ये वरदान जो है आपको इस योग्य बनाएगा कि आप पहचान सकेंगे कि ये काम पवित्र आत्मा के द्वारा ही किया जा रहा है। दूसरा नहीं पहचान पाएगा। दूसरा कहेगा दुष्ट आत्माएँ भी तो ऐसा काम करती हैं जो हमने कल बात देखी थी। पवित्र आत्मा को भी दुष्ट आत्मा की संज्ञा मसीही लोग देने से पीछे नहीं हटते हैं। यीशु मसीह पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से काम कर रहा था, दुष्ट आत्माओं को निकाल रहा था, लेकिन फरीसियों ने कहा कि ये तो दुष्ट आत्मा की सहायता से दुष्ट आत्मा को निकालता है, यानी डिसर्नमेंट ऑफ स्पिरिट वहाँ पे नहीं थी। तो पवित्र आत्मा को पहचानने में ये काम में आता है, दुष्ट आत्माओं को पहचानने में भी काम में आता है। कई बार किन्हीं लोगों के अंदर दुष्ट आत्मा होती है। देखिए, बड़ा कंट्रोवर्शियल बात बोल दूँगा, शायद बोली भी हो पहले मैंने। मेरी पत्नी कहती है मत बोला करो, लोगों को बुरा लग जाता है, लेकिन मैं कहता हूँ बुरा लगेगा तभी तो वो सुधरेंगे। बुरा लगेगा यानी दर्द का एहसास तो होगा, पता तो चलेगा कि जिंदा है। कोई दुष्ट आत्मा ग्रसित है या दुष्ट आत्मा ग्रसित भी नहीं है, चलिए थोड़ा सा लिबरल हो जाता हूँ। कोई मसीही विश्वासी अगर जादू टोना करने वालों के पास जाता है और कलीसिया में भी आता है, प्रभु भोज भी खाता है, तो आप उसको कैसे पहचानेंगे? हेलो, कैसे पहचानेंगे कि ये जादू टोना करने वालों के पास जाता है? ऐसे लोग जो जादू टोना करने वालों के पास जाते हैं, जादू टोना करवाते हैं, जब वो कलीसिया में आते हैं, प्रेज एंड वर्शिप चल रही होती है, तो वो बड़े आराम से रहते हैं, सुकून से रहते हैं। जैसे ही परमेश्वर का वचन प्रचार किया जाना आरंभ होता है, वो बेचैन होना शुरू हो जाते हैं। वो बार-बार अपनी घड़ी देखेंगे, कभी अपने सर को खुजाएँगे, कभी अपने कान में उंगली डाल के खुजाएँगे, कभी एक पैर इस पे रखेंगे, फिर एक पैर इस पे रखेंगे, इसकी शक्ल देखेंगे, उसकी शक्ल देखेंगे, और कुछ देर के बाद वो उठ करके कलीसिया के बाहर जा करके खड़े हो जाएँगे। ये पहचान होती है उन लोगों की जो जादू टोना करने वालों के पास जाते हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के वचन को सहन ही नहीं कर पाते, सहन ही नहीं कर पाते। तो डिजर्नमेंट ऑफ स्पिरिट्स जो होती है वो परमेश्वर के आत्मा को पहचानने के काम में आती है। दुष्ट आत्मा ग्रसित यदि कोई है और कितना ही वो अपने नाटक कर ले, वो धर्मी होने का नाटक कर ले, धार्मिक दुष्ट आत्माएँ भी होती हैं, आपको पता है। हेलो हेलो, मसीही दुष्ट आत्माएँ भी होती हैं, धार्मिक दुष्ट आत्माएँ, पता है आपको? हेलो, एक दुष्ट आत्मा ग्रसित व्यक्ति था जो आराधनालय का सदस्य था, और आराधनालय का सदस्य होने का मतलब बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। आराधनालय का सदस्य था यीशु मसीह के जमाने में। उस समय जो व्यक्ति आराधनालय का सदस्य हुआ करता था, मूसा की व्यवस्था की 613 आज्ञाएँ उनको बाय हार्ट याद रहती थी। और मूसा की व्यवस्था की 613 की 613 आज्ञाएँ वो पूरा किया करते थे, इसीलिए वो आराधनालय के सदस्य हुआ करते थे। और आराधनालय का सदस्य होने के बावजूद जब यीशु मसीह जा करके खड़ा हुआ तो वो दुष्ट आत्मा अपने आप को छिपा नहीं पाई और वो खड़ी हो गई और कहा कि हमें तुझसे क्या काम। तब यीशु मसीह ने उसको निकाला। मेरे ख्याल से तो उस व्यक्ति को भी उसी दिन पता चला होगा कि वो दुष्ट आत्मा ग्रसित है। उससे पहले तो वो सोचता था कि मैं धर्मी मनुष्य हूँ, एक धर्मी यहूदी हूँ। तो पता चल जाएगा जब डिजर्नमेंट ऑफ स्पिरिट का वरदान आपके पास होगा तो पता चल जाएगा कि दुष्ट आत्मा है या नहीं है। मैं छत्तीसगढ़ के अंदर एक जगह पर था, पेंड्रा, पेंड्रा रोड आप लोग जानते होंगे, और वहाँ पर एक, नहीं सॉरी, वो, वो, वो घटना दूसरी थी। मैं एक जगह के ऊपर था जहाँ पर एक पति अपनी पत्नी को लेकर के आया छत्तीसगढ़ में ही, और उसके बाद उसने कहा पास्टर साहब मेरी पत्नी के अंदर दुष्ट आत्मा है, आप इसमें से दुष्ट आत्मा निकाल दो। और मैं उसके लिए प्रार्थना करनी शुरू करी। उस महिला ने सारे तामझाम करने शुरू कर दिए, बाल खोल लिए, चिल्लाना शुरू कर लिया, गला फाड़ना शुरू कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया। वो नीचे मचल रही थी, चिल्ला रही थी, सांप की तरह मचल रही थी। और मैं उसको यीशु के नाम से कमांड पर कमांड, कमांड पर कमांड दिए जा रहा था। एक कमांड वो नहीं मान रही थी और मैं परेशान हो गया। पवित्र आत्मा ने कहा इसमें दुष्ट आत्मा है ही नहीं, ये नाटक कर।
लेकिन कहने का मतलब यह है कि आप आत्माओं की परख का जो वरदान है, इसके द्वारा इंसानों में काम कर रही जो आत्माएँ हैं, आप उनको परख पाएँगे। कई सारे कलीसियाओं के अंदर जब मैं जाता हूँ, जाते के साथ ही पवित्र आत्मा जो है वो बता देता है कि इस कलीसिया के अंदर तलाक का आत्मा काम कर रहा है, यहाँ पे तलाक ही तलाक होते हैं। किसी कलीसिया के अंदर पवित्र आत्मा बता देता है यहाँ पर व्यभिचार फैला हुआ है, घोर व्यभिचार फैला हुआ है। किसी कलीसिया के अंदर पवित्र आत्मा कहता है यहाँ पर स्पिरिट ऑफ एंटी क्राइस्ट काम कर रहा है। स्पिरिट ऑफ एंटी क्राइस्ट वो होता है जो परमेश्वर के वचन का विरोध करता है। जब भी परमेश्वर का सख्त संदेश सुनाया जाए, परमेश्वर का खरा संदेश जब सुनाया जाए, तो लोगों को बुरा लग जाता है, कुछ लोगों को, और वो विरोध करते हैं कि ये गलत बोल रहा है, इसको अगली बार से मत बुलाना। उनके अंदर एंटी क्राइस्ट का आत्मा काम करता है। तो पवित्र आत्मा जो है वो बता देता है। पतरस जो था उसने हनन्याह और सफीरा को पहचान लिया था, क्योंकि आत्माओं की परख का वरदान उसके पास था। परमेश्वर के एक दास हुए जिनका नाम था हॉवर्ड कार्टर, और यदि हॉवर्ड कार्टर इस दुनिया में नहीं आते तो कभी भी मसीहत जो है नौ वरदानों के बारे में इतना गहराई से नहीं जान पाती। हॉवर्ड कार्टर जो थे वो इस बात को कहा करते थे कि जिस विश्वासी को परमेश्वर आत्माओं की परख का वरदान देता है, वो विश्वासी जो है वो सुपरनैचुरल वर्ल्ड को भी अपनी आँखों से देख लेता है, इनविजिबल वर्ल्ड, अदृश्य संसार को भी, आत्मिक संसार को भी अपनी आँखों से देख लेता है। तो ये हॉवर्ड कार्टर का कहना था। तो ये प्रकाशन के वरदान हैं, ये रेविलेशन गिफ्ट्स हैं जिसमें बुद्धि का वचन, ज्ञान का वचन और आत्माओं की परख का वरदान आता है। उसके बाद दूसरा सेट जो पौलुस ने बताया उसको पावर गिफ्ट्स यानी कि सामर्थ के वरदान कहा जाता है। उसमें पहला वरदान पौलुस के द्वारा विश्वास का वरदान बताया गया है। अब ये विश्वास जो है वो नेचुरल फेथ नहीं है, प्राकृतिक विश्वास की बात पौलुस ने नहीं करी। किसान बीज बोएगा तो फसल तो उगेगी ही, उसमें विश्वास करने वाली कोई बात है ही नहीं। अगर आपने इलेक्ट्रिसिटी का बिल भरा है, आपका कनेक्शन अच्छी तरह से लगा हुआ है, आप स्विच दबाएँगे तो लाइट जलेगी ही, इसमें विश्वास करने वाली तो कोई बात है ही नहीं। तो ये नेचुरल फेथ नहीं है।
ये सेल्वेशन फेथ भी नहीं है। उद्धार पाने के समय जो विश्वास उत्पन्न होता है ये वो भी नहीं है। लेकिन ये फेथ जो है, ये विश्वास जो है, ये एक वरदान है जो पवित्र आत्मा के द्वारा कुछ लोगों को प्रदान किया जाता है। ये एक ऐसा विश्वास होता है कि सामने वाला आपको देख करके कहेगा कि इसका दिमाग खराब हो गया है, पागल हो गया है। इतना विश्वास किसी के अंदर कैसे उत्पन्न हो सकता है भाई? एक ऐसा विश्वास जिसमें मार लो, मारना है तो मार लो मुझे, लेकिन मैं यीशु को नहीं छोड़ूँगा। ये उस तरह के विश्वास की बात यहाँ पर पौलुस के द्वारा बताई गई है। और ये विश्वास एक इंसान के अंदर उत्पन्न नहीं होता है, लेकिन ये पवित्र आत्मा के द्वारा प्रदान किया जाता है। शद्रक, मेशक और अबेदनगो ने कहा, हमारा परमेश्वर इस आग के भट्टे से बचा सकता है, लेकिन वो नहीं बचाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम राजा की मूरत के आगे नहीं झुकेंगे। ये विश्वास का वरदान है। अय्यूब के जब सब कुछ खत्म हो गया, उसने कहा परमेश्वर ने दिया, परमेश्वर ने लिया, उसका नाम धन्य है। ये विश्वास का वरदान है। प्रेरित यूहन्ना जो था, सब सुने, जिन बेचारों को नींद आ रही है वो भी बेचारे सुन लें। और यदि आपके पास बैठ करके कोई सो रहा हो तो जैसा मैंने कल भी कहा था, एक जोरदार धक्का देकर के उसको जगा देना, क्योंकि अब सोने का नहीं, जाग उठने का समय आ पहुँचा है। प्रेरित यूहन्ना जो था, यीशु मसीह का चेला जो था यूहन्ना, जिसने प्रकाशित वाक्य को लिखा था, प्रेरित यूहन्ना का भी एक चेला था जिसको पॉलीकार्प के नाम से जाना जाता है। और ये पॉलीकार्प जो था, जब 86 इयर्स का हो गया था यूहन्ना का चेला, तो एक रोमन गवर्नर ने इसको गिरफ्तार कर लिया था और उसके बाद इसको स्टेडियम के अंदर लाया गया था और इससे पूछा था, स्टेडियम में आग का भट्टा जल रहा था, सब लोग चिल्ला रहे थे कि इस पॉलीकार्प को जान से मार डालो क्योंकि ये यीशु का प्रचार करता है। जो गवर्नर था, रोमन गवर्नर, उसने पॉलीकार्प से कहा कि अभी यीशु का इनकार कर और मैं तुझे छोड़ दूँगा। पॉलीकार्प ने कहा ऐसा नहीं हो सकता है।
उसने कहा ये आग जो तू देख रहा है इसको सात गुना और उसने और लगवा दिया और भड़कवा दिया, और उसने कहा मैं इस आग में तेरे को फेंकने जा रहा हूँ। पॉलीकार्प ने कहा तुम मुझे इस आग की धमकी दे रहे हो, लेकिन जिस आग में यीशु मसीह तुमको जलाएगा उसके बारे में तुम जानते नहीं हो। उसने कहा मैं यीशु का इनकार नहीं करूँगा, वो मेरा राजा है। और पॉलीकार्प ने जो कहा वो दो हज़ार सालों से कलीसियाओं, कलीसियाओं के अंदर वो गूंज सुनाई दे रही है। पॉलीकार्प ने उस दिन खड़े होकर के पूरे स्टेडियम के अंदर कहा कि छियासी सालों से जिस यीशु ने मुझको नहीं छोड़ा, क्या इस आग के डर के कारण मैं उस यीशु का इनकार कर दूँ? मैं इनकार नहीं करूँगा। और उसको उठा करके आग में फेंक दिया गया और पॉलीकार्प जो है वो जिंदा जल करके मर गया, लेकिन उसने यीशु का इनकार नहीं किया। ये, ये विश्वास का वरदान है, ये विश्वास का वरदान है। अंतिपास नाम के एक व्यक्ति के बारे में प्रकाशित वाक्य में बताया हुआ है, यीशु मसीह ने कहा मेरा विश्वास योग्य दास अंतिपास। और ये अंतिपास जो था, इसकी मृत्यु कैसे हुई थी? क्यों यीशु मसीह ने कहा मेरा दास अंतिपास? जिस जगह के ऊपर अंतिपास रहता था वहाँ पर एक यूनानी देवता को पूजा जाता था जिसका नाम था ज़्यूस। और ज़्यूस नाम के ये यूनानी ग्रीक देवता जो था, ग्रीक गॉड जो था, उसको बैल के रूप में पूजा जाता था उस जगह पर, पिरगमुन में। और जब अंतिपास को लोगों ने पकड़ लिया और उसको स्टेडियम में लेकर के आए तो पीतल का बैल, पीतल का बैल का खोल था। खोल होता है ना, कुल्फी खाते हैं आप लोग? हेलो, तो कुल्फी जो जमती है वो खोल में जमती है, ठीक है, सांचा जिसको कहते हैं। तो ऐसे एक पीतल का सांचा था, बैल का खोल था, उसके अंदर अंतिपास को डाल दिया गया और उस खोल को, पीतल के खोल को बंद कर दिया गया। और उसके बाद उस पीतल के खोल के नीचे आग लगा दी गई, ऐसी आग जिससे वो पीतल गर्म होने लग गया। और इतना गर्म हुआ, इतना गर्म हुआ, इतना गर्म हुआ कि अंदर जो अंतिपास बंद था वो अंदर रोस्ट होना शुरू हो गया। जिंदा अंतिपास अंदर भूना जा रहा था आग में।
और वो चिल्ला चिल्ला करके यीशु की दुहाई देता रहा। उससे पूछा गया कि यीशु का इनकार कर दे तो अभी इस खोल को खोल देते हैं। उसने कहा मैं यीशु राजा का इनकार नहीं करूँगा। और वो दर्दनाक मौत जो है वो भी उसने सह ली। और इसीलिए यीशु ने प्रकाशित वाक्य में कहा कि मेरा विश्वास योग्य दास अंतिपास उस जगह पर घात किया गया जहाँ पर शैतान रहता है। यह विश्वास का वरदान है, यह सुपरनैचुरल वरदान है जो पवित्र आत्मा के द्वारा दिया जाता है, जिसमें लोगों को लगता है कि यह शायद मेंटल हो गया है, पागल हो गया है। ऐसा थोड़ी ना होता है। इतना विश्वास किसी में कैसे हो सकता है? परमेश्वर के एक दास थे हॉवर्ड कार्टर, जैसा कि मैंने आपको बताया। हॉवर्ड कार्टर जो थे, इंग्लैंड के अंदर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम में उन्होंने अपनी सरकार का विरोध किया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि मासूम लोग, दूसरे देशों के मासूम लोग मरें। सरकार का विरोध करने के कारण हॉवर्ड कार्टर जो थे उनको सरकार ने जेल के अंदर डलवा दिया सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय। और उसके बाद उनको एक ऐसे सेल के अंदर रखा कि वो सिर्फ और निरंतर ऊपर से पानी जो है उनके सिर के ऊपर टपकता रहता था। और हॉवर्ड कार्टर काफी जब एक दिन परेशान हो गए तो उन्होंने परमेश्वर से प्रार्थना करी कि प्रभु इस पानी को रोक दो, मैं परेशान हो गया हूँ। परमेश्वर ने कहा मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, जो भी करना है वो तुझे खुद करना पड़ेगा, तू खुद इस पानी को रोक। और उसके बाद हॉवर्ड कार्टर ने छत के ऊपर देखा जहाँ से पानी टपक रहा था, और डेरिक प्रिंस जो है उन्होंने अपनी किताब के अंदर इस टेस्टिमनी को लिखा है। डेरिक प्रिंस कहते हैं कि हॉवर्ड कार्टर ने उस पानी को देख करके कहा, यीशु के नाम से आज्ञा देता हूँ वापस चला जा। और डेरिक प्रिंस लिखते हैं कि वो पानी जो टपक रहा था वो पानी जो है वो वापस से ऊपर चला गया, और उसके बाद कभी भी वो पानी जो था वो छत से नहीं टपका। ये विश्वास का वरदान है। हॉवर्ड कार्टर जो थे उन्होंने एक, एक जमीन खरीदी चैपल बनाने के लिए। वो बाइबल कॉलेज चलाते थे लेकिन चैपल नहीं था। पास की जमीन को उन्होंने खरीदा। साठ दिनों का समय, दो महीने का समय उनको मिला। पूरा पैसा चुकाने के लिए उन्होंने एडवांस दे दिया। उनके पास पैसे नहीं थे। परमेश्वर के सच्चे सेवकों के पास कभी पैसे होते नहीं हैं। हेलो हेलो, परमेश्वर के जो सच्चे सेवक होते हैं उनके पास कभी पैसे होते नहीं हैं, परमेश्वर ही प्रबंध करता है। जितने भी स्टूडेंट थे वो अपने प्रिंसिपल से, हॉवर्ड कार्टर से नाराज हो गए कि सर पैसे नहीं है, आपने क्यों वो चैपल की जमीन ले ली? उन्होंने कहा परमेश्वर ने मुझे प्रॉमिस दिया है, परमेश्वर इंतजाम कर देगा। सारा स्टाफ परेशान, सारे स्टूडेंट परेशान, सब प्रार्थना करने में लग रहे। दस दिन बीत गए, तीस दिन बीत गए, पचास दिन बीत गए, फिफ्टी नाइन डेज बीत गए, पैसे का इंतजाम नहीं हुआ। उसके बाद सब परेशान, स्टूडेंट्स ने खाना खाना छोड़ दिया, स्टाफ ने खाना खाना छोड़ दिया, लेकिन हॉवर्ड कार्टर आराम से बैठ करके खाना खा रहे थे। सब मिलकर के हॉवर्ड कार्टर के पास आए कि सर कल अंतिम दिन है, पैसों का इंतजाम नहीं हुआ है, क्या होगा? उन्होंने कहा अभी चौबीस घंटे बचे हुए हैं, परमेश्वर ने कहा है वो इंतजाम कर देगा और वो इंतजाम कर देगा। उसके बाद साठवां दिन आ गया और साठवां दिन जब आया तब भी पैसों का इंतजाम नहीं हुआ। उसके बाद सारे स्टूडेंट शाम को हॉवर्ड कार्टर के पास आए, पूरा स्टाफ आया कि सर क्या करें, पैसों का इंतजाम नहीं हुआ है। हॉवर्ड कार्टर ने कहा अभी बारह नहीं बजे हैं रात के, परमेश्वर ने कहा है कि वो साठ दिनों में इंतजाम कर देगा तो वो कर देगा। रात को नौ बजे हॉवर्ड कार्टर अपने ऑफिस में बैठे हुए डाक देख रहे थे। एक भूरे रंग का, ब्राउन कलर का लिफाफा उन्होंने उठाया और उसको खोला और उसमें हाथ डाल करके जब उन्होंने हाथ को बाहर निकाला तो उसमें उतने के उतने नए के नए कड़क कड़क पाउंड थे जितने उनको अगले दिन उस मकान मालिक को देने थे। ये विश्वास का वरदान है जो सिर्फ पवित्र आत्मा के द्वारा दिया जाता है। उसके बाद इन्हीं पावर गिफ्ट्स के अंदर अगला वरदान जो है वो पौलुस के द्वारा चंगाई का वरदान बताया गया है। लेकिन आपको जानकर के हैरानी होगी, हमारी हिंदी की बाइबल में पढ़ें तो वहां पे लिखा है चंगाई का वरदान। हेलो, इंग्लिश की बाइबल पढ़ें या ओरिजिनल ग्रीक न्यू टेस्टामेंट पढ़ें तो वहां पर लिखा है, पौलुस ने जो शब्द इस्तेमाल किया था वहां पर लिखा है चंगाइयों के वरदान। चंगाई का वरदान नहीं, चंगाइयों के वरदान। तो चंगाई के कितने वरदान हैं? जितनी दुनिया के अंदर बीमारियां हैं उतने ही चंगाई के वरदान हैं।
और परमेश्वर अलग-अलग अपने सेवकों को अलग-अलग बीमारियाँ ठीक करने के वरदान देता है। किसी सेवक को एक बीमारी ठीक करने का वरदान देता है, किसी को दो बीमारियाँ ठीक करने का वरदान देता है, लेकिन दो से ज्यादा बीमारियाँ ठीक करने का वरदान नहीं देता है। क्यों नहीं देता है? क्योंकि यदि एक सेवक या एक सेविका सारी बीमारियों को ठीक करने लग जाएँ तो उनके अंदर घमंड आ जाएगा। मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूँ। परमेश्वर के एक दास थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर डोई। और अलेक्जेंडर डोई जो थे उनको परमेश्वर ने इतना सामर्थ के साथ इस्तेमाल किया, इतना सामर्थ के साथ इस्तेमाल किया कि एक दिन अलेक्जेंडर डोई जो थे उन्होंने 1907 के अंदर या उससे पहले उन्होंने मंच के ऊपर आकर के कहा कि मैं एलिय्याह भविष्यवक्ता हूँ जो अंत के दिनों में आने वाला था और मैं आ गया हूँ। घमंड आ गया उनके अंदर उस सामर्थ की वजह से। और जब घमंड आ गया तो 1907 में जब अलेक्जेंडर डोई की मृत्यु हुई, दुखद मृत्यु हुई, तो एक टूटे हुए दुखी पुरुष के रूप में उनकी मृत्यु हुई थी। इसलिए परमेश्वर सबको सारी बीमारियों को चंगा करने का वरदान नहीं देता है। परमेश्वर के एक और दास हुए जिनकी सेवकाई के बारे में जब आप पढ़ेंगे आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे कि कैसे परमेश्वर एक इंसान को इस तरह भी इस्तेमाल कर सकता है। उनका नाम था स्टीफन जेफरीज। और स्टीफन जेफरीज जो थे उनको परमेश्वर ने रूमेटॉइड अर्थराइटिस ठीक करने का वरदान दिया था। और स्टीफन जेफरीज की सभा में ऐसे लोग आया करते थे जो अर्थराइटिस की वजह से पूरे ट्विस्ट होकर के नीचे झुक जाया करते थे, जिनका सिर पैरों के बीच में चला जाता था। ऐसे ऐसे रोगी उनकी सभा में आते थे। स्टीफन जेफरीज प्रार्थना करते थे और वो पूरी तरह से टेढ़े मेढ़े हुए झुके हुए लोग जो थे वो सीधे होकर के घर जाया करते थे। लेकिन इतना घमंड, इतना घमंड उनके अंदर आ गया कि एक दिन वो मंच के ऊपर आए और उन्होंने आकर के अमेरिका में उनके मीटिंग्स का लाइव टेलीकास्ट किया जाता था टीवी चैनल्स पर। वो आए, उन्होंने कैमरे के सामने अपना जूता दिखाया और कहा, पूरी दुनिया मेरे कदमों में, पूरी दुनिया मेरे कदमों में है। और जैसे ही ये घमंड भरे शब्द उनके मुँह से निकले, उनकी सेवकाई जो है वो पूरी तरह से खत्म हो गई। पूरी दुनिया जो है वो यीशु मसीह के कदमों के अंदर है, किसी प्रचारक के कदमों में नहीं है।
और आपको जानकर के हैरानी होगी कि वही प्रचारक जो रूमाटॉइड अर्थराइटिस के रोगियों को ठीक करता था, वही प्रचारक स्टीफन जेफरीज जो थे, उनको खुद रूमाटॉइड अर्थराइटिस हो गया। उसके बाद उनका सर जो था पैरों के बीच में चला गया, पूरे मुड़ गए। और अगर उनसे किसी को बात करनी होती थी तो जमीन पर लेट करके बात करनी पड़ती थी, क्योंकि उनका मुंह जो था, सिर जो था, वो पैरों के बीच में चला गया था, पूरे मुड़ गए थे। और उसी मुड़े हुए अवस्था के अंदर उनकी मृत्यु हुई और उनको कॉफिन बॉक्स में डालने, डाला ही नहीं जा रहा था क्योंकि पूरे मुड़ चुके थे। तो जो गवर्नमेंट के जो अधिकारी थे, जो फ्यूनरल वहां पे कराते हैं, उन्होंने स्टीफन जेफरीज की हड्डियां तोड़ तोड़ करके उनको कॉफिन बॉक्स के अंदर डाला था। पूरी दुनिया मेरे कदमों में, उन्होंने कहा था। ये घमंड, घमंड जो है, डेरेक प्रिंस अपनी किताब में लिखते हैं कि परमेश्वर जिस चीज से सबसे ज्यादा नफरत करता है वो घमंड है। यहूदी ज्ञानी पुरुष कहते हैं कि परमेश्वर और घमंडी स्वर्ग में एक साथ नहीं रह सकते हैं, जिसका मतलब है कि घमंडी स्वर्ग नहीं जा पाएंगे। बाइबल में लिखा है सात बातें हैं जिनसे परमेश्वर घृणा करता है, घमंड से चढ़ी हुई आंखें। और इसीलिए ये चंगाइयों के वरदान जो है, परमेश्वर हर सेवक या सेविका को सारी बीमारियों को ठीक करने का वरदान नहीं देता है, कुछ बीमारियों को ठीक करने का वरदान देता है। आप इस पैटर्न को हर सभा के अंदर, हर प्रचारक की सेवकाई में पूरा होते हुए देखेंगे। इतने रोगी आते हैं लेकिन कुछ चुने हुए ठीक होकर के जाते हैं। क्यों? कई कई पर कैंसर के रोगी ही ठीक होते हैं, बाकी दूसरे ठीक नहीं होते। कहीं पर जिनकी आंखों की प्रॉब्लम होती है वही ठीक होते हैं, दूसरे रोगी ठीक नहीं होते। क्योंकि अलग-अलग प्रचारक को, अलग-अलग सेवक को अलग-अलग बीमारियों को चंगा करने का वरदान दिया गया है। इसलिए ये चंगाइयों के वरदान हैं, चंगाई का वरदान नहीं है। देखिए, आपको यदि कैंसर के रोगियों को ठीक करने का वरदान दिया गया है, ठीक है, हेलो, सब जगे हुए हैं, और आप किसी जगह पर गए जहां पर एक व्यक्ति को पैरालिसिस हो रखा है और आपने जाकर के वहां पर प्रार्थना करी तो पवित्र आत्मा जो है वो परमिट करता है कभी-कभी कि आप उस पैरालिसिस वाले व्यक्ति के लिए प्रार्थना करेंगे, जबकि आपके पास कैंसर के रोगियों को चंगा करने का वरदान दिया गया है। लेकिन पवित्र आत्मा क्योंकि कोई दूसरा जरिया नहीं होगा उस व्यक्ति को चंगा करने का, तो परमेश्वर अपने इस सेवक को भी रेयर परिस्थितियों में वहाँ पर इस्तेमाल कर लेगा, ये प्रार्थना करेगा और पैरालिसिस वाला व्यक्ति उठ करके खड़ा हो जाएगा। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा, क्योंकि इसको दूसरे रोगियों को ठीक करने के लिए चुना गया है। और इसीलिए प्रेरितों के काम के, अ, काम की पुस्तक को आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर चर्च के अंदर ग्रुप मिनिस्ट्री की जाती थी। भविष्यवक्ता थे, पास्टर थे, प्रेरित थे, उपदेशक थे, अलग-अलग लोग थे, चंगा करने वाले थे, एल्डर्स थे, वो एक समूह में होकर के सेवकाई करते थे। और इसीलिए लिखा है उनमें से कोई भी रोगी नहीं था, सभी चंगे कर दिए जाते थे। क्यों? क्योंकि मेरे पास कैंसर के रोगियों को चंगा करने का वरदान है, लेकिन ये कैंसर का रोगी नहीं, ये तो हार्ट पेशेंट आया है। दूसरे मेरे साथी के पास कलीसिया में हार्ट पेशेंट्स को ठीक करने का वरदान है, वो प्रार्थना कर देगा, वो चंगा हो जाएगा, कलीसिया के अंदर आ जाएगा। तो एक ग्रुप मिनिस्ट्री प्रेरितों के काम के अंदर हुआ करती थी। इसीलिए चंगाइयों के वरदान के बारे में पौलुस के द्वारा बताया गया है। इसी के अंदर जो तीसरा वरदान बताया गया है, मैं जल्दी जल्दी चलूँगा, घबराए नहीं, वो है सामर्थ के काम करने का वरदान। और मुझको ये वरदान सबसे ज्यादा पसंद है, क्योंकि इस वरदान के तहत दुष्ट आत्माओं को निकालने का वरदान दिया जाता है। दुष्ट आत्माओं को मिनटों में, चुटकियों में निकाल देने का वरदान यही है, सामर्थ के काम कर देने का वरदान। दाऊद ने भालू और सिंह को मार दिया हाथों से, वो सामर्थ के काम करने का वरदान था। एलिय्याह जो था उसने आहाब राजा से कहा कि रथ लेकर के भाग, क्योंकि बारिश आने वाली है। आहाब अपना रथ लेकर के जा रहा था और लिखा है एलिय्याह जो था उसने भागना जो शुरू किया, वो रथ को भी पीछे छोड़ करके चला गया था। तो ये सामर्थ के काम करने का वरदान है। फिलिप्पुस जो था उसने खोजा को बपतिस्मा दिया और पवित्र आत्मा ने सुपरमैन की तरह फिलिप्पुस को उठाया और फिलिप्पुस जो था उड़ करके उसके सामने से चला गया। यह सामर्थ के काम करने का वरदान है। यीशु मसीह जो था पानी के ऊपर चलता हुआ अपने शिष्यों के पास आ गया। यह सामर्थ के काम करने का वरदान है। यीशु ने पानी को दाखरस बना दिया। यह सामर्थ के काम करने का वरदान है।
तो सामर्थ के काम करने का वरदान आज भी पवित्र आत्मा जो है वो देता है। देखिए आजकल क्या हो रहा है, कई सारे प्रॉफिट आ रहे हैं। प्रॉफिट, तो ये प्रॉफिट जो है, मैं एक प्रॉफिट का देख रहा था फेसबुक के ऊपर, आती है ना आजकल रील्स बहुत आती हैं। हेलो, पलक झपकी नहीं कि अगली रील आ जाती है। तो उसमें वो प्रॉफिट जो था वो पानी से दाखरस बनाने का दावा ठोक रहा था। मान लिया, पानी से दाखरस, उसने एक मिनरल वाटर की पैक्ड बॉटल मंगाई, जैसे ये पैक्ड है, खुली भी नहीं है। उसने इस पे प्रार्थना करी कि पानी जो है वो दाखरस बन जाए। उसके बाद उसने कहा मैं इसको रख देता हूं। गांव के किसी व्यक्ति को उसने बुलाया। मैंने जो कल बात जो आपको बताई थी उसी को आगे ले जा रहा हूं। गांव का एक व्यक्ति आया और उसने कहा इसको खोलो और इस पानी को पियो और लोगों को बताओ क्या ये पानी मीठा हो गया है या नहीं हो गया है। गांव के उसने खोला और उसने मिनरल वाटर पिया। ध्यान रखिए, ये मिनरल वाटर है। गांव के लोग मिनरल वाटर नहीं पीते हैं। हेलो, कुएं का पीते हैं, ट्यूबवेल का पीते हैं, नल का पीते हैं। समझ रहे हैं बात को? गांव के व्यक्ति को आप मिनरल वाटर पिलाओगे उसको मीठा ही लगेगा। ठीक है, उसने कहा हां सचमुच में मीठा हो गया है। और फिर उसने कहा देखो मैंने पानी को दाखरस बना दिया है। पानी को दाखरस बनाना था तो ये ट्रांसपेरेंट दाखरस के बारे में बाइबल नहीं बताती है। हेलो हेलो, अंगूर का रस आपने कभी इस कलर का देखा है? कभी इस कलर का अंगूर का रस हुआ है क्या? तो अगर पानी को सचमुच में दाखरस यदि कोई बना रहा है तो पानी का कलर भी बदल जाना चाहिए। तो ऐसे फर्जी सामर्थ के काम करने वालों से भी आप बहुत सावधान रहें। सामर्थ के काम आज भी होते हैं, प्रभु के सेवकों के द्वारा किए जाते हैं, मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। ऐसा नहीं है कि सभी झूठा प्रचार कर रहे हैं, सभी झूठे तमाशे कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। सामर्थ के काम होते हैं। कई प्रभु के दास जब जा करके खड़े हो जाते हैं तो दुष्ट आत्माएं चिल्ला चिल्ला करके भागना शुरू कर देती हैं।
परमेश्वर के एक दास थे, हालाँकि वो रोमन कैथोलिक थे, लेकिन रोमन कैथोलिक्स ने उनको संत का दर्जा दिया हुआ है। उनका नाम था सेंट बेनेडिक्ट। और सेंट बेनेडिक्ट जो थे, जिस भी नगर के अंदर जा करके खड़े हो जाते थे तो पूरे नगर के लोग देखा करते थे, पूरे नगर में हर घर में से काला धुआँ निकल करके आसमान में जाता हुआ दिखाई दे जाया करता था। इतने सामर्थी सेंट बेनेडिक्ट थे, सामर्थ्य के काम करने का वरदान। सेंट फ्रांसिस ऑफ असीसी जो थे, वो भी एक रोमन कैथोलिक संत थे। जब वो प्रार्थना करते थे तो प्रार्थना करते करते वो 10 फीट हवा में उठते थे, उसके बाद 20 फीट हवा में उठते थे और प्रार्थना करते करते वो बादलों के ऊपर चले जाते थे। और उनके शिष्य जब देखते थे तो प्रार्थना करते थे कि प्रभु गुरुजी को वापस भेजो, तो फिर संत फ्रांसिस वापस आया करते थे। सेंट फ्रांसिस ऑफ असीसी वापस आया करते थे। ये सामर्थ्य के काम करने का वरदान है। परमेश्वर का आत्मा पक्षपात नहीं करता है। मेथोडिस्ट वालों को पवित्र आत्मा नहीं दूँगा, प्रेस्बिटेरियन वालों को पवित्र आत्मा नहीं दूँगा, मैं तो पेंटिकॉस्टल्स को ही दूँगा। ये कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है। लिखा हुआ है पौलुस ने 11वें वचन के अंदर, यहां पर पहला कुरिन्थियों 12 अध्याय 11वें वचन में कि पवित्र आत्मा अपनी इच्छा के अनुसार पवित्र आत्मा के वरदान हर एक व्यक्ति को प्रदान करता है। उसके बाद तीसरी कैटेगरी, जो आखिरी कैटेगरी है, जिसको इंस्पिरेशन गिफ्ट्स कहा जाता है, यानी प्रेरणा के वरदान। मैं बहुत छोटा करके आपको बता रहा हूं, वरना बहुत लंबा हो जाएगा। प्रेरणा के वरदानों में पहला वरदान जो बताया, देखिए प्रेरणा के वरदान जो हैं उनको हम बहुत बड़ा मानते हैं। पेंटिकॉस्टल्स तो इनके बिना जिंदा ही नहीं रह सकते हैं बेचारे। और जिनको हम बहुत बड़ा मानते हैं उनको पौलुस ने सबसे नीचे रखा है। तो आप देखिए हमारी सोच और परमेश्वर की सोच, जो सबसे नीचे वाले वरदान है वो हमको चाहिए, जबकि परमेश्वर ऊपर वाले देना मांग रहा है। तो इंस्पिरेशन गिफ्ट्स के अंदर सबसे पहला वरदान जो पौलुस ने बताया वो भविष्यवाणी का वरदान बताया। अब भविष्यवाणी करने का मतलब फॉर्च्यून बताना नहीं है, किसी का भविष्य बताना नहीं है कि हाथ देखा भविष्य बता दिया। मैं एक बड़े जोरदार बात आपको बताता हूं। <clears throat> एक सीएनआई चर्च के पादरी साहब हैं, कहाँ के हैं, क्यों हैं, किस लिए हैं, वो नहीं बताऊँगा, आप लोग बहुत चालाक हैं, सब समझ जाएँगे। तो उनको बिशप साहब ने नौकरी से निकाल दिया। अब जैसा वो भंडारी था जो चोरी चकारी करता था, यीशु मसीह ने कहा, तो उसने कहा जब राजा मुझे मालिक निकाल देगा तो भीख तो मुझसे मांगी जाएगी नहीं, और मेहनत मैं कर नहीं सकता हूँ तो मैं क्या करूँ। तो उसने और जालसाजी करी। तो वैसे ही वो पादरी साहब जो थे उनके कामों को देख करके बिशप साहब ने निकाल दिया। कौन से पादरी साहब थे, कहाँ के बिशप साहब थे, वो नहीं बताऊँगा। तो अब वो पादरी साहब जो थे वो खुद ही बिशप बन गए। होता है ना आजकल तो कोई कुछ भी बन जाता है, जैसे शमूएल के समय में कोई भी कुछ भी कर लेता था, तो वो खुद ही बिशप बन गए। अब वो लोगों का भविष्य बताते हैं और जादू टोना करते हैं बिशप साहब, वो फर्जी बिशप जो हैं। और कोई भी उनके पास जाता है तो वो नींबू काट के यीशु के नाम से प्रार्थना करके देते हैं, उस पे नमक मिर्ची भी लगाते हैं और कहते हैं घर की छत पे जाके इसको कुचल देना, तुम्हारा काम हो जाएगा। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? तो ये फर्जी हैं जिनको नौकरी से निकाला हुआ है। तो वो भविष्य भी बताते हैं, हाथ देखकर रेखा देख करके यीशु के नाम से बताते हैं कि भविष्य में क्या होने जा रहा है। तो भविष्यवाणी का वरदान जो है वो भविष्य बताना नहीं है। बाइबल के जो भविष्यवक्ता थे पुराने नियम के, वो देशों का भविष्य बताते थे, लेकिन वो सेवकाई जो थी वो मलाकी और ज्यादा से ज्यादा भी हम आगे बढ़े तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले तक आकर के खत्म हो गई। यीशु मसीह ने कहा भविष्यवक्ता और व्यवस्था यूहन्ना तक रहे, लेकिन अब कोई भी उस तरह का भविष्यवक्ता नहीं है। नए नियम का भविष्यवक्ता एक अलग तरह का भविष्यवक्ता होता है। नए नियम का भविष्यवक्ता जो होता है वो आपका फ्यूचर नहीं बता सकता है और आपको गाइडेंस नहीं दे सकता है। हेलो, कई बार ऐसा होता है कि भविष्यवक्ता आपको बताता है कि आपको किस लड़की से शादी करनी है और किस लड़के से शादी करनी है। यह नए नियम के भविष्यवक्ता का काम नहीं है। पुराने नियम में जो भविष्यवक्ता हुआ करते थे उनके पास लोग जाते थे, भविष्यवक्ता परमेश्वर से पूछता था और बताता था क्या करना है। लेकिन नए नियम का भविष्यवक्ता आपको सिर्फ परमेश्वर की बात बताएगा, क्या करना है क्या नहीं करना है, यह पवित्र आत्मा आपको बताएगा।
पुराने नियम में पवित्र आत्मा व्यक्तिगत रूप से लोगों के पास नहीं था, इसलिए भविष्यवक्ता उनका मार्गदर्शन करता था। लेकिन नए नियम में हर विश्वासी को पवित्र आत्मा दिया गया है, इसलिए भविष्यवक्ता मार्गदर्शन नहीं कर सकता है, सिर्फ परमेश्वर का संदेश बताता है। पौलुस ने आत्मा में ठाना कि मैं यरूशलेम जाऊं। यह पवित्र आत्मा की इच्छा नहीं थी कि पौलुस यरूशलेम जाए। पवित्र आत्मा के बारे में पौलुस ने कहा कि पवित्र आत्मा हर नगर में गवाही दे दे करके मुझसे कहता है कि बंधन और कलेश तेरे लिए तैयार हैं। पवित्र आत्मा चाहता ही नहीं था कि पौलुस यरूशलेम जाए, पौलुस जबरदस्ती जा रहा था। अब यरूशलेम से एक भविष्यवक्ता आता है उस जगह पर जहां पर पौलुस रुका हुआ था। अगबुस भविष्यवक्ता आता है और पौलुस का बेल्ट वहां पे पड़ा होता है। वो पौलुस का बेल्ट उठाता है, अपने पैर बांधता है, अपने हाथ बांधता है और अगबुस भविष्यवाणी करता है कि जिस व्यक्ति का ये बेल्ट है उसको यरूशलेम में ऐसे ही बांधा जाएगा। परमेश्वर का मैसेज खत्म। अगबुस ने यह नहीं कहा कि भाई पौलुस तुम यरूशलेम मत जाना, भाई पौलुस मैं, मैं परमेश्वर के आत्मा से बोल रहा हूं, तुमको नहीं जाना चाहिए। अगबुस ने नहीं बोला। पौलुस को जाना है नहीं जाना है परमेश्वर की इच्छा मैंने बता दी। अब पौलुस को जाना है नहीं जाना है वो पवित्र आत्मा और पौलुस के बीच की बात है। भविष्यवक्ता की कहानी वहीं पर ही समाप्त हो गई। देखिए, पौलुस ने भविष्यवाणी के वरदान के बारे में पहला कुरिन्थियों चौदह अध्याय उसके तीसरे वचन में एक बात बोली। पहला कुरिन्थियों उसका चौदह अध्याय उसके तीसरे वचन में पौलुस कहता है भविष्यवाणी का वरदान तीन कामों के लिए दिया गया है, उन्नति, उपदेश और शांति के लिए दिया गया है। उन्नति का मतलब पैसे की उन्नति नहीं जैसा कि आज हो रहा है। उन्नति का मतलब आत्मिक उन्नति। उन्नति उपदेश, उपदेश का मतलब जो प्रथम शताब्दी की कलीसिया हुआ करती थी उसमें उपदेश का मतलब था यीशु मसीह का दूसरा आगमन होने वाला है, इस बारे में भविष्यवक्ता भविष्यवाणी किया करते थे। ये भविष्यवक्ता ही थे। देखिए, आप लोग नए नियम में पढ़ते हैं, मैं जल्दी खत्म करूंगा दस मिनट में, घबराए नहीं।
प्रथम शताब्दी की कलीसिया के जो भविष्यवक्ता थे उन्होंने एक भविष्यवाणी करी थी। आप प्रेरितों के काम में पढ़ते हैं कि जितने भी विश्वासी थे वो अपना घर वगैरह सब कुछ बेच करके पैसे प्रेरितों के चरणों में ला करके रख दिया करते थे। लेकिन वो परंपरा जो थी वो सिर्फ यरूशलेम की कलीसिया के द्वारा निभाई जा रही थी। ना तो कुरिन्थ की कलीसिया में ऐसा हुआ, ना इफिसियों की कलीसिया में ऐसा हुआ, ना कुलुसियों की कलीसिया में ऐसा हुआ, किसी भी कलीसिया में ऐसा नहीं हुआ। सिर्फ यरूशलेम की कलीसिया के विश्वासी अपना सब कुछ बेच करके पैसे प्रेरितों के चरणों में ला करके रख रहे थे। क्यों? क्योंकि उस समय के जो भविष्यवक्ता थे कलीसिया के, उन्होंने भविष्यवाणी करी थी पवित्र आत्मा के द्वारा कि यरूशलेम नाश होने जा रहा है और यरूशलेम नाश हो जाएगा तो मेरा घर भी नाश हो जाएगा, मेरी प्रॉपर्टी, मेरा जमीन जायदाद सब नाश हो जाएगी। तो विश्वासी अपना सब कुछ बेच करके तैयारी कर रहे थे कि यरूशलेम नाश होने वाला है और पैसे प्रेरितों के चरणों में ला करके रख रहे थे। और जब रोमन सेना ने घेरा डाला यरूशलेम का, तो कलीसियाई इतिहास बताता है 10 लाख यहूदियों को एक ही दिन में रोमन सेना ने यरूशलेम के अंदर मौत के घाट उतारा था, लेकिन एक भी मसीही मौत के घाट नहीं उतारा गया था, क्योंकि लेने को कुछ था ही नहीं। जैसे ही रोमन सेना आ रही थी, पूरे यरूशलेम से कलीसिया भाग करके पहाड़ों में जा करके छिप गई थी। तो ये भविष्यवक्ताओं की सेवकाई होती है। उन्नति यानी आत्मिक उन्नति, उपदेश, यीशु के दूसरे आगमन के बारे में बताना और शांति की बातें, सताव में शांति का वचन परमेश्वर की ओर से लेकर के आना कि ये सताव जो हो रहा है परमेश्वर इंतजाम कर रहा है। मैं एक उदाहरण देता हूं, फिर आगे बढ़ूंगा। 1950s के अंदर जब रशिया में मसीहों पर बहुत ज्यादा अत्याचार किया जा रहा था, इतना भयानक अत्याचार किया जा रहा था कि अगर किसी के पास बाइबल भी मिल जाती थी तो उसको जेल में डाल दिया जाता था और कलीसियाएँ बंद हो गई थी, गिरजाघर तोड़ दिए जा रहे थे कम्युनिस्ट सरकार के द्वारा। और जो मसीही लोग थे वो अंडरग्राउंड होकर के आराधना किया करते थे। पूरी बाइबल का एक एक पन्ना सब फाड़ लिया करते थे, एक एक पन्ना अपने पास रखते थे और जब वो अंडरग्राउंड मिलते थे तो सारे पन्नों को जोड़ करके बाइबल बना लिया करते थे। इस तरह से इबादत की जाती थी।
और वहाँ पर कलीसिया निरंतर परमेश्वर से अंडरग्राउंड में प्रार्थना कर रही थी कि प्रभु इस सताव से बचा। और उन्हीं अंडरग्राउंड कलीसिया के अंदर एक लेडी थी। जब वो लोग आराधना कर रहे थे, प्रार्थना कर रहे थे परमेश्वर से, तो पवित्र आत्मा की ओर से एक भविष्यवाणी उसको दी गई थी। और उस लेडी ने खड़े होकर के अंडरग्राउंड कलीसिया के अंदर भविष्यवाणी करी थी कि इसी समय परमेश्वर कहता है कि मॉस्को में एक बच्चे का जन्म हुआ है और वो बच्चा ही बड़ा होकर के कलीसिया के ऊपर से इस सारे सताव का अंत करेगा और तुम उस बच्चे को देख करके पहचान जाओगे, क्योंकि उस बच्चे के माथे के ऊपर एक लाल निशान तुमको दिखाई दे जाएगा। और 40 सालों के बाद, 40 से 45 सालों के बाद वही बच्चा जो था वो रशिया का राष्ट्रपति बना था और उसी बच्चे ने बड़ा होकर के कलीसिया के ऊपर से और यहूदियों के ऊपर से सारे सताव का अंत किया था। और उसके सिर पर वही लाल निशान था जिसको देख करके कलीसिया पहचान गई थी। उसका नाम था मिखाइल गोर्बाचोव। और मिखाइल गोर्बाचोव के बारे में उस भविष्यवक्तन ने भविष्यवाणी कर दी थी। उन्नति, उपदेश और शांति, सताओ के अंदर शांति की बातें कहता है भविष्यवक्ता। लेकिन आज के भविष्यवक्ता तो आपको न्यूजीलैंड, अमेरिका, स्विट्जरलैंड भेजने में लगे हुए हैं। आज के हमारे भविष्यवक्ता, कलीसिया के भविष्यवक्ता, वो वीजा की सील मुहर ठप्पे लेके घूमते रहते हैं, ला पासपोर्ट ला तू न्यूजीलैंड चला जाएगा, तू पासपोर्ट ला तू इंग्लैंड चला जाएगा। यही तो हो रहा है। जबकि आत्मिक उन्नति, उपदेश, यीशु मसीह के दूसरे आगमन का उपदेश और शांति, सताओ में शांति की बातें कहने वालों की सेवकाई है भविष्यवक्ता की सेवकाई। और जैसा मैंने कहा, भविष्यवक्ता जो है वो आपको गाइडेंस नहीं दे सकता है। जो भविष्यवक्ता आपको कहता है कि आपको ऐसा करना चाहिए, वो पवित्र आत्मा की ओर से भेजा हुआ भविष्यवक्ता नहीं है। कितने जवान लड़के लड़कियों के जीवन बर्बाद कर रखे हैं इन भविष्यवक्ताओं ने। टूटे हुए रिश्ते तोड़वा देते हैं ये भविष्यवक्ता कि तेरे को इस लड़की से शादी नहीं करनी चाहिए, पवित्र आत्मा बता रहा है। तो पवित्र आत्मा उसको बताएगा ना भाई, तेरे को शादी थोड़ी ना करनी है जो तेरे को बताएगा कि शादी करनी है या नहीं। जब मेरा विवाह नहीं हुआ था तो आप लोग ऐसे मत देखिए। तो फिर जब मेरा विवाह नहीं हुआ था और मेरी इंगेजमेंट हुई, इंगेजमेंट होने के बाद शादी की डेट फिक्स हुई और उसके बाद सब लोगों को पता चला कि मेरी शादी हो रही है, शादी हो रही है। तो एक पास्टर साहब का फोन आया और पास्टर साहब ने कहा, मैंने सुना है आपकी मैरिज हो रही है। मैंने कहा हाँ हो रही है, इस तारीख को है, ये है वो। तो उन्होंने कहा पर आप शादी कैसे कर सकते हैं? मैं कहा वैसे ही कर सकते हैं जैसे सब करते हैं। उसने कहा नहीं, हमारे कलीसिया में एक भविष्यवक्तन है, प्रोफेटिस है, और उस प्रोफेटिस ने भविष्यवाणी करी है कि उसकी शादी आपके साथ होगी। तो मैंने कहा ऐसे कैसे? उन्होंने कहा वो जो भविष्यवक्तन है हमारे चर्च की, उसको पवित्र आत्मा ने कहा है कि उसका विवाह आपके साथ होगा। तो मैंने कहा उसको कहना कि पवित्र आत्मा को बोले कि उसको तो बोल दिया, मुझको तो बोला ही नहीं जब मुझसे शादी करानी है। तो पवित्र आत्मा मुझको भी बोल दे तो मैं उससे शादी कर लूंगा। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? पवित्र आत्मा कभी भी ऐसे काम नहीं करता है। नए नियम के भविष्यवक्ता की सेवकाई जो है वो आपका मार्गदर्शन करना नहीं है, वो परमेश्वर का सत्य वचन ला करके आपके हाथ में सौंप देगा। अब आपको क्या करना है क्या नहीं करना है ये पवित्र आत्मा जाने और आप जाने। पौलुस को यरूशलेम जाना था, वो गया, उसने पवित्र आत्मा की भी नहीं सुनी। समझ रहे हैं? तो भविष्यवक्ता जो होता है वो आपका मार्गदर्शन नहीं कर सकता है। साथ ही साथ पौलुस ने भविष्यवाणी के वरदान जो है इसके लिए एक बात बोली है कि भविष्यवाणी के वरदान को परखा जाए। इसको परखना, यदि कोई कुशल की भविष्यवाणी कर रहा है तो उसको परखना कि उसकी भविष्यवाणी पूरी हो भी रही है या नहीं हो रही है। उसके बाद दूसरा वरदान जो इस कैटेगरी में बताया गया है वो है अन्य अन्य भाषा बोलने का वरदान, जिसको लेकर के आज बहुत विवाद भारत में एक व्यक्ति है उसने उत्पन्न कर दिया, एक ही व्यक्ति ने उत्पन्न कर दिया है। उससे पहले ना तो विवाद था और उसके जाने के बाद भी कोई विवाद नहीं होगा। तो जब तक बीच का टाइम है तब तक आपको समझना है कि अन्य अन्य भाषा का वरदान क्या होता है। अन्य अन्य भाषा का वरदान जो है वो तीन प्रकार के वरदान बाइबल में बताए गए हैं। पहले प्रकार का वरदान जो होता है वो आप तो अपनी जुबान के अंदर बोल रहे हैं, लेकिन सबको अपनी अपनी भाषाओं के अंदर सुनाई देता है, जो आप प्रेरितों के काम दूसरे अध्याय के अंदर पढ़ते हैं। प्रेरित अपनी जुबान में बोल रहे थे, सबको अपनी अपनी जुबानों में सुनाई दे रहा था। तो ये पहले प्रकार का वरदान होता है।
दूसरे प्रकार का वरदान होता है कि आपको किसी भी दुनिया के किसी भी देश में किसी भी जगह में बोले जाने वाली किसी भी भाषा का वरदान मिल जाए, ये दूसरे प्रकार का वरदान होता है। और तीसरे प्रकार का वरदान जो अन्य अन्य भाषा का होता है वो पहला कुरिन्थियों तेरह अध्याय उसके पहले वचन के अंदर बताया गया है, स्वर्गदूतों की बोलियाँ बोलने का वरदान। अब स्वर्गदूतों की बोलियाँ क्या होती हैं ये हमको नहीं पता, तो वो कोई अनजानी भाषा होती है जिसको लोग बोलते हैं, ये पवित्र आत्मा की ओर से दिया जाता है। अन्य अन्य भाषा को लेकर के आज सबसे बड़ी समस्या जो है वो ये है कि कलीसिया के विश्वासी जो हैं वो सिर्फ एक ही वाक्य को बार-बार दोहराते हैं और इसीलिए उनका मजाक बनाया जा रहा है और इसीलिए कई सारे लोग बोल रहे हैं कि ये अन्य भाषा नहीं है, ये दुष्ट आत्मा की तरफ से बोल रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? पौलुस ने कुरिन्थ की कलीसिया को चौदहवें अध्याय, पहला कुरिन्थियों के चौदहवें अध्याय के अंदर जब अन्य अन्य भाषा के बारे में बताया, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, तो पौलुस कहता है कि तुम जब अन्य अन्य भाषा बोलो तो साफ-साफ बोलने का प्रयास किया करो। जैसे किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की धुन साफ नहीं होगी तो कैसे पहचाना जाएगा कि कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बज रहा है? पौलुस ने कहा ऐसे ही तुम भी जब अन्य अन्य भाषा बोलो तो साफ-साफ बोलने की कोशिश किया करो, जिसका मतलब यह है कि कुरिन्थ की कलीसिया के जो विश्वासी थे उनमें से कई सारे विश्वासी अन्य अन्य भाषा जब बोलते थे तो साफ-साफ नहीं बोला करते थे। ठीक है, पौलुस ने कहा अन्य भाषा बोलने से मना ना करो। हेलो हेलो, मना ना करो। ओरिजिनल ग्रीक न्यू टेस्टामेंट में लिखा है अन्य अन्य भाषा बोलने से ना रोको। कोई भी अगर अन्य अन्य भाषा बोल रहा है, एक सेंटेंस भी बोल रहा है, टूटा फूटा ही बोल रहा है, उसको अन्य अन्य भाषा बोलने से ना रोको, क्योंकि ये प्रैक्टिस होएगी। पौलुस ने कहा मैं तुम सबसे ज्यादा अन्य भाषा बोलता हूँ। जितना ज्यादा बोलोगे, जितनी प्रैक्टिस करोगे, तुम्हारी जुबान साफ होती चली जाएगी, तब तब स्वर जो है साफ आना शुरू हो जाएगा और तब तुम पूरी तरह से अन्य भाषा में बोलने लग जाओगे।
नए नियम के अंदर एक कंसेप्ट बताया गया है आत्मिक शिशु का, ठीक है। पौलुस, पतरस सबने इस बात को कहा कि तुम एक नए जन्मे हुए शिशु के समान हो। पतरस कहता है क्या तुम इतने बड़े हो गए हो, तुम्हें अभी तक दूध ही चाहिए? तुमको तो अभी तक मांस खाने वाला हो जाना चाहिए था, आत्मिक रूप से सियाना हो जाना चाहिए था, तुम तो अभी तक बेबी बने हुए हो। वैसे तो 90% मसीहत और मसीही लोग पादरियों की बेबी बने हुए हैं आज भी, इसमें कोई डाउट नहीं। वो पतरस, पौलुस इन सबकी गोद में ही चढ़े हुए थे, बेबी बने हुए थे, बेबी क्रिश्चियंस। अब ये बच्चा जो होता है, देखिए एक बच्चे का जन्म होता है तो वो एकदम से भाषा बोलनी शुरू नहीं कर देता है, चाहे चाइनीज हो, चाहे इंडियन हो, चाहे अमेरिकन हो। हेलो, दूध पीता है, बड़ा होता है, खाना खाता है, उसके बाद बच्चा जो होता है वो कुछ अनाप शनाप बकता है। हेलो, जो वो अनाप शनाप बक रहा होता है, क्या वो किसी देश की बोले जाने वाली भाषा होती है? चाहे वो चाइनीज हो, यूरोपियन हो, कोई भी क्यों ना हो, चाहे अरेबिक क्यों ना हो, बच्चा जो बड़बड़ाता है, क्या वो किसी देश की भाषा है? वो एक सेंटेंस बोलता है, दो चार शब्द बोलता है, लेकिन वो कोई भाषा नहीं होती है। माता पिता जब उस भाषा को सुनते हैं तो आनंदित हो जाते हैं, लेकिन फिर भी वो भाषा नहीं है। लेकिन जब वो ऐसे ही बड़बड़ाता रहता है, बड़बड़ाता रहता है, बड़बड़ाता रहता है, और जैसे जैसे वो बड़ा होता चला जाता है तो वही बड़बड़ाना जो है, वही उसका अनाप शनाप बकना जो है, वो एक भाषा के अंदर तब्दील होता चला जाता है। फिर वो धीमे धीमे भाषा बोलने लगता है, व्याकरण, ग्रामर आनी शुरू हो जाती है, और उसके बाद जब वो पूरा सियाना हो जाता है तो वो बिल्कुल सही भाषा बोलने लग जाता है। और यही अन्य अन्य भाषा के बारे में पौलुस के द्वारा बताया गया है। अन्य अन्य भाषा बोलने से मत रोको किसी से भी, किसी को भी, चाहे वो एक वाक्य ही बार बार दोहरा रहा हो, क्योंकि उसको दोहराते रहने के कारण ही वो पूरी भाषा एक दिन बोलने लग जाएगा। अन्य अन्य भाषा का वरदान आज भी दिया जाता है विश्वासियों को। किसी के भी भरमाने में ना आए और पवित्र आत्मा के गुनहगार बिल्कुल भी बनने का प्रयास ना करें। और अंतिम वरदान जिसके बारे में पौलुस ने बताया, वो भाषाओं की व्याख्या करने का वरदान है। व्याख्या करने का, इंटरप्रिटेशन ऑफ टंग्स। यह अनुवाद नहीं है कि वर्ड टू वर्ड अनुवाद किया जाए।
एक व्यक्ति खड़ा होकर के अन्य भाषा के अंदर एक घंटे तक बोलेगा, लेकिन जो अनु-, जो इंटरप्रिटेशन करने वाला है वो पांच मिनट में, दस मिनट में उसका सार, उसकी समरी जो है वो बता देगा। ये वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन नहीं होता है। कभी-कभी पवित्र आत्मा एक ही व्यक्ति को दोनों वरदान दे देता है। क्यों देता है? क्योंकि हमने इस बात को जाना कि जिस सेट के अंदर तीन वरदान हैं, उन तीन वरदानों में से एक वरदान मिला है तो उसके साथ अन्य दो वरदान भी पवित्र आत्मा देता ही देता है, वरना वो वरदान सही तरीके से काम नहीं कर पाएंगे। तो ये पवित्र आत्मा के वो वरदान हैं जिनके बारे में पौलुस ने बताया, और पौलुस ने ही पवित्र आत्मा के वरदानों से कलीसिया का परिचय कराया था। पौलुस ने वरदानों के नाम बताए, उनका नेचर बताया, और वो नेचर जो है वो आज आपने जान लिया है। किसी के भी भरमाने में ना आए कि पवित्र आत्मा के वरदान क्या होते हैं। पवित्र आत्मा के वरदान इस प्रकार से ही ऑपरेट होते हैं। आप में से कईयों के जीवन में कई कई वरदान ऑपरेट हो रहे होंगे, आपको समझ में ही नहीं आता होगा। लेकिन आज के बाद पवित्र आत्मा के वरदानों के बारे में आप अंधकार के अंदर नहीं रहेंगे। तो मैं मेरे संदेश को यहीं पर ही समाप्त कर रहा हूं। मैंने बहुत छोटे रूप में अपनी बात आपके सामने रखी है। यदि पवित्र आत्मा के वरदानों के बारे में आप बहुत ही डिटेल में जानना चाहते हैं तो ये बुक मैंने रिसेंटली लिखी है, इसका नाम है पवित्र आत्मा के वरदान। आप चाहें तो ये बुक जो है बाहर अवेलेबल है, आप इसको बाहर से ले सकते हैं। एक और बुक जो मैंने पवित्र आत्मा के ऊपर लिखी है, जो पिछले साल मैंने लिखी थी, जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा। यीशु मसीह ने इस बात को कहा कि तुम मुझे आकाश के बादलों पर आते हुए देखोगे। यहूदियों ने अपने कपड़े फाड़ लिए। क्यों फाड़ लिए? हेलो, वैसे तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी। जैसे ही यीशु ने कहा मैं आकाश के बादलों पर आऊंगा, उन्होंने अपने कपड़े फाड़ लिए। आप इस पुस्तक में पढ़ करके जान पाएंगे कि वो आकाश के बादल क्या हैं जो यीशु मसीह जिन पर सवार होकर के जाएगा। हम बादलों पर उठा लिए जाएंगे। वो बादल क्या हैं? वो एक बादल इजरायलियों के साथ साथ चला करता था। वो बादल क्या था? सुलेमान के मंदिर के अंदर बादल जो है वो आ गया, धुएं का बादल आ गया। यीशु मसीह जब एलिय्याह और मूसा के साथ पहाड़ पर थे, पतरस यीशु से कुछ बात बोल रहा था कि एक धुएं का बादल आ गया। वो बादल क्या है? उन सब बातों को आप इस किताब के अंदर पढ़ करके जान पाएँगे जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा। और इसमें मैंने आग के बपतिस्मे के बारे में भी बताया है। आपको बहुत आशीष मिलेगी जब आप इन किताबों को पढ़ेंगे। साथ ही साथ बाइबल की भविष्यवाणियों पर एक बुक मैं अपने साथ लाया हूं, नए मंदिर का समय, जो मैंने अपने संदेश के स्टार्टिंग में आपको बताया कि क्या होने जा रहा है जब ईरान इजराइल का युद्ध हो जाएगा और बहुत सारी चीजें हो जाएंगी। उसके बाद बाइबल में क्या बताया है कि क्या होगा इजराइल में, इस किताब नए मंदिर का समय में पढ़ करके आप जान पाएंगे। ये तीनों किताबें बाहर उपलब्ध हैं, आप चाहें तो इनको बाहर से ले सकते हैं। हम अपनी आंखें बंद करेंगे, मैं आप लोगों के लिए प्रार्थना करने जा रहा हूं। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर प्रभु, आपके लोग जो आपके नाम के कहलाते हैं, इनके जीवन में आपके वचन का बीज बो दिया गया है। आप प्रभु अपने लोगों के जीवन में अद्भुत रूप से काम करें और शैतान किसी भी तरह से ये वचन इनके जीवनों से चुरा करके ना ले जाने पाए। प्रभु अपनी अद्भुत महिमा को दिखाएं और पवित्र आत्मा के वरदान आपके लोगों के जीवन के अंदर सामर्थ के साथ काम करने पाए। प्रभु जी, आप अपनी कृपा, अपनी दया और अपने अनुग्रह को अपने लोगों के ऊपर प्रकट करें। मैं प्रभु जी आपके लोगों को आपके हाथों में सौंप रहा हूं। आप इनकी चिंताओं को, परेशानियों को जानते हैं, जिस परिस्थिति से ये गुजर रहे हैं वो भी आप जानते हैं। प्रभु आप अपने सामर्थ को इनके ऊपर उंडेल दें, अपनी महिमा को आप प्रकट करते हैं और प्रभु जी निरंतर इनको आगे बढ़ाएं। आत्मिक तौर से इनको इतनी आशीषें मिलने पाएं प्रभु कि ये आपके अंदर बलवंत ही बलवंत होते चले जाने पाएं। इनको ब्लेस करें, हर प्रकार की आशीष से आप इनको भरपूर कर दें। मैं इनको आपके हाथों में सौंप रहा हूं। आपसे प्रार्थना करता हूं, यहां पर बैठा हुआ हर एक जन खाली हाथ घर ना जाने पाए प्रभु। आपकी कृपा का स्वाद, पवित्र आत्मा का स्वाद चख करके यहां से जाने पाए प्रभु। आपकी कृपा को आप अपने लोगों के जीवन के ऊपर दिखाएं प्रभु जी। अनुग्रह करें, इनके जीवनों को पवित्र आत्मा के वरदानों से भर दें प्रभु। जिस काम और मकसद के साथ आपने इनको बुलाया है वो मकसद इनके ऊपर जाहिर होने पाए प्रभु। आपकी महिमा प्रकट होने पाए प्रभु जी। मैं आपके लोगों को आपके हाथों में सौंप रहा हूं प्रभु जी। यहां पर बैठे हुए हर एक जवान को मैं आपके सम्मुख लेकर के आता हूं। आपसे प्रार्थना करता हूं कि इनके जीवनों के अंदर अपनी अद्भुत महिमा को आप प्रकट करते हैं। पवित्र आत्मा के द्वारा प्रभु जी वो दर्शन इनके जीवन के अंदर उतर जाने पाए। पवित्र आत्मा के वरदान जिसके लिए आपने इनको ठहराया है, अनंत काल से चुन लिया है, वो वरदान इनके ऊपर उतरने पाए यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। प्रभु जी अद्भुत दया करें।
एक बुजुर्ग बहन हमारे बीच में है जिसके पेट के अंदर बहुत दर्द होता है। मेरी बहन, तेरे दर्द को यीशु मसीह ने महसूस किया है। उस दर्द को यीशु मसीह दूर कर रहा है। प्रभु जी, आपका धन्यवाद हो कि आप अपने लोगों के दर्द को महसूस कर रहे हैं। प्रभु, एक भाई है जिसके हाथ की उंगलियों के ऊपर सफेद सफेद निशान बने हुए हैं। यीशु मसीह उस भाई को चंगा कर रहा है। प्रभु जी, आपका धन्यवाद हो। प्रभु, प्रभु जी, अपनी महिमा को आप प्रकट करें, अपने सामर्थ को आप प्रकट करें। एक भाई है जिसका उसकी पत्नी से तलाक होने जा रहा है। यह परमेश्वर की इच्छा नहीं है। एक दूसरी स्त्री की वजह से वो अपनी पत्नी को तलाक देना चाह रहा है, लेकिन परमेश्वर उस संबंध से प्रसन्न नहीं है और अगर उसने ऐसा कर दिया तो परमेश्वर का दंड उसके जीवन के ऊपर आ जाएगा। मेरे भाई, परमेश्वर तुझको एक मौका और दे रहा है, अपनी पत्नी के पास तुझे वापस लौटना पड़ेगा। प्रभु, आप इस भाई का मार्गदर्शन करें। प्रभु, प्रभु जी, इसको सद्बुद्धि दें और सही मार्ग पे चलने का सामर्थ्य प्रदान करें। प्रभु, इसको शैतान के इस फंदे से आप बचा लें, अपनी कृपा को इसके जीवन के ऊपर दिखा दें। प्रभु, प्रभु आपके लोगों को आपके हाथों में सौंप रहा हूं। इनका जीवन आपका है और ये आपके हैं, आपके नाम के कहलाते हैं। प्रभु, आप अपनी अद्भुत महिमा को प्रकट करें। प्रभु, आपसे प्रार्थना करता हूं कि यहां पर जितने भी बीमार आए हुए हैं, उनकी बीमारियां लेकर के वो घर वापस ना लौटने पाए। इनकी बीमारियां इसी समय ठीक हो जाने पाए यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। एक बहन है जिसके यूट्रस के अंदर डॉक्टर ने गांठ बताई है और, और ऑपरेशन के लिए बोला है। यीशु मसीह ने इसी समय उस गांठ को दूर कर दिया है। प्रभु, आपका धन्यवाद हो। प्रभु, प्रभु आपका धन्यवाद हो। प्रभु, मैं आपके लोगों को आपके सम्मुख लेकर के आ रहा हूं। आप इनकी परिस्थिति को जानते हैं, इनके दुख को जानते हैं। आप इनको चंगा कर दें, इनके ऊपर अनुग्रह कर दें, अपनी शांति से इनके जीवन को भर दें। मैं इनको आपके हाथों में सौंप रहा हूं यीशु मसीह के सामर्थी नाम से, आमीन।